तो आज का एपिसोड स्टार्ट होता है यी के पूछने से कि कौन सा तारीख। तो CEO बोलता है कि अरे अपनी आवाज़ नीचे करो, Rourou यहीं पे है करके। और Rourou और बिग हेड जो होते हैं वो क्लाउड के ऊपर होते हैं। और तभी CEO बोलता है कि Rourou क्या तुम बिग हेड के साथ वहाँ जाके खेल सकते हो क्या, मुझे यी के साथ कुछ चीज़ें डिस्कस करनी हैं। और तभी Rourou बोलता है कि मुझे भी यी से बात करनी है। और चूँकि बिग हेड बोल नहीं सकता है फ़िलहाल, तो बिग हेड थोड़ी सी आवाज़ें करता है। और तभी CEO बोलता है कि कुछ सीक्रेट्स होते हैं जो एडल्ट के बीच में होते हैं और बच्चों को नहीं बताए सक बताए जा सकते हैं, और हम तुम्हें तभी बता सकते हैं जब तुम बड़े हो जाओगे। तो ये भी बोलता है हाँ सही है। तो Rourou बोलता है ओके। और तभी CEO बोलता है कि ये मेरा पहली बार है जब मैं यी को अपने सपनों में देख रहा हूँ, और ये सब Rourou की वजह से हुआ है। और यदि Rourou हमको ऐसे सपनों में नहीं मिलवाता तो हम कभी भी एक दूसरे को नहीं देख सकते थे। तो CEO Rourou से बोलता है कि प्लीज़ मेरे क्यूटेस्ट Rourou, और क्या तुम हमें थोड़ा सा स्पेस दे सकते हो क्या। तो Rourou भी ब्लश कर रहा होता है और Rourou बहुत क्यूट भी दिख रहा होता है। तो Rourou बोलता है कि तुम इस इतने सिंसियरली मुझसे कह रहे हो तो मैं तुम्हारी जो विश है उसको ग्रांट कर देता हूँ। और फिर हंसता हुआ बिग हेड के साथ रोलर कोस्टर की तरफ चला जाता है। अब क्या होता है, ये सोचता है कि Rourou ऐसे ही चला गया, लगता है CEO के पास कुछ तो तरीका है बच्चों के साथ में इतना हिल मिल जाने का। अब CEO यी की तरफ देखता है और यी को थोड़ा सा ऑकवर्ड सा लगता है, लेकिन CEO यी को फट से अपनी बाहों में भर लेता है और बोलता है कि अब ये जो टाइम है हमारा टाइम है करके। तो यी जो है वो ब्रश कर रहा होता है और CEO यी को लेके नीचे बिस्तर में लेट जाता है और बोलता है कि यी इस चूँकि ये हमारा ड्रीम है तो क्या इसका मतलब ये है कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ करके। और तो सी और ई बहुत क्लोज़ होते हैं और CEO यी को किस करना चाहता है और ऐसा कहने के बाद वो यी को किस कर देता है। अब जब ये किस कर रहे होते हैं तो दोनों बहुत ही ब्लश कर रहे होते हैं और इनका इंटीमेट सीन यहाँ पर दिखाया जाता है। अब क्या होता है कि दोनों एक दूसरे का हाथ भी पकड़ते हैं और इनके मन में सब लवी डवी वाले धुक धुक हो रहा होता है और CEO के कपड़े वगैरह भी हवा में उड़ जाते हैं, मतलब वो अपने कपड़े वगैरह उतार देता है। और तभी ये बोलता है कि ये जो ड्रीम है उसके बाद भी तुमको इतनी दूर तक नहीं जाना चाहिए था, मतलब तुमको ऐसे अपने कपड़े वपड़े नहीं उतार देने चाहिए थे। तो CEO बोलता है कि यदि मैं अपने ड्रीम में भी अपने आप को रोकूंगा वो करने से जो मैं करना चाहता हूँ, तो थोड़ी ना मैं एक आदमी कहलाऊंगा। तो CEO ये को देखता हुआ बोलता है कि ये क्या तुम्हें ये अच्छा लगा और क्या तुम्हें और चाहिए ये? तो ये ना जल्दी से उसके मुंह के ऊपर कपड़ा फेंकता है और उसको बोलता है तुम चुप रहो और जल्दी से तैयार हो जाओ, कितना टाइम बीत गया है, Rourou आता ही होगा और Rourou हमें ऐसे देखेगा तो सही नहीं लगेगा। तभी एक आवाज़ आती है रिंग रिंग की, जब ये लोग अपने कपड़े वापस पहन रहे होते हैं और फिर से ये रिंग रिंग होता है। तो ये बोलता है कि लगता है मेरा फ़ोन बज रहा है और मेरा अलार्म भी रिंग हो रहा है और अब समय हो गया है उठने का। और तभी CEO ये का हाथ पकड़ता है और बोलता है हम लोग थोड़ी देर तक सो सकते हैं प्लीज़। तो ये थोड़ा ब्लश करता है और ऑकवर्डनेस को दूर करने के लिए और थोड़ा सा मुंह से आवाज़ निकालता है और बोलता है कि मेरे को आज थोड़ा इम्पोर्टेंट सीन्स जो है शूट करने हैं और कुछ ही दिनों में ये फिल्मिंग जो है वो ओवर भी हो जाएगी, तो क्यों ना तुम थोड़ा सा वेट कर लो करके। और CEO बोलता है कि ठीक है करके। तभी Rourou की आवाज़ आती है कि ये और ये, तो CEO फटाफट अपने कपड़ों के बटन वटन लगाता है कि Rourou देख ना ले और ये बोलता है कि Rourou तुम आ गए। और तभी ये Rourou बोलता है कि मैंने ना तुम्हारा अलार्म सुना, तुम्हें अब उठ जाना चाहिए। तो ये बताता है कि आ, मैंने भी अपना अलार्म सुना था पर मैं अभी भी क्यों सो रहा हूँ करके, आ, और हम लोग अब कैसे उठे करके, क्योंकि इन लोगों को सपने में आना तो पता हो गया है कि जो भी Rourou से बहुत प्यार करेगा वो Rourou उनको अपने सपने से दूसरों के सपने में लेके आ सकता है, लेकिन उन्हें ये नहीं पता है कि सपने में आने के बाद सपने से बाहर कैसे निकलना है। तो Rourou बोलता है ठीक है, एक स्पेल है, मतलब एक मंत्र जैसा है, तुम्हें वो मेरे पीछे बोलना है और तुम जब ये बोलोगे तो तुम उठ जाओगे। तो ये जो मंत्र होता है, स्पेल है, वो मंत्र है बूम बूम बूम, यानी थ्री थ्री टाइम्स इनको बूम बूम बोलना है। यहाँ पर हमारा क्यूट Rourou और बिग हेड को दिखाते हैं और वो लोग ये मंत्र स्पेल करते हैं और आबरा करा डाबरा भी इसमें कुछ ऐसा बोला जाता है। तो सी और ई जो है बड़े कंफ्यूज से हो जाते हैं और Rourou बोलता है जल्दी करो जल्दी करो, ये तुम्हारा ड्रीम है और आ, तुम्हें जल्दी उठना पड़ेगा और जल्दी से ये स्पेल बोलो। तो ये बोलता है ओके, और फिर वो भी बोलता है तीन बार बूम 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 और आबरा का डाबरा जो भी इनका स्पेलिंग है वो बोलता है। और क्या होता है, वाकई में हमारा ये सपने की दुनिया से बाहर आ जाता है और उठ जाता है। और उठने के बाद सोचता है कि वाकई में जो स्पेल उसने कहा था, मतलब बूम बूम बूम, वो वर्क किया है करके। और वो उठने के बाद काफ़ी ब्लश भी कर रहा होता है क्योंकि जो कुछ उनके ड्रीम में हुआ वो तो इनको पता ही है कि इनका इंटीमेट सीन हुआ है। और तभी सोचता है कि हमने सोचा था हम कोड वर्ड रखेंगे जिससे हम जब उठेंगे तो हमें याद रहेगा करके, लेकिन लगता है कि हमें कोड वर्ड रखने की ज़रूरत नहीं है। और ये वैसे भी बहुत मुश्किल है इस तरह की चीज़ें भूल पाना। और वो जिन या, जिन याओ को थोड़ा सा आ, मतलब कर्स करता है क्योंकि कल रात को जो ड्रीम में हुआ था वो जिन याओ की वजह से ही तो हुआ था। और तभी जिन याओ भी उठ जाता है, मतलब हमारे CEO उठ जाता है और हमारे CEO को भी शौक सा लगता है। और वो देखता है कि सात पंद्रह हो गया है और उसको एक नया मैसेज आया है। और ये मैसेज हमारे यी क्या होता है जो बोल रहा होता है अब हम फिर से कभी भी वो सब अपने सपनों में नहीं करेंगे। और अब मुझे देखो मेरा पैजामा उठते से धोना पड़ेगा मॉर्निंग में, मतलब इंटीमेट सीन के कारण उसके कपड़े जो ख़राब हो गए इसकी वजह से उसको उसका पैजामा धोना पड़ेगा करके। और तभी CEO थोड़ा सा ब्लश करता है, मुस्कुराता है और अपने मन में सोचता है कि यानी कि ड्रीम जो था वो वाकई में रियल था। और तभी दूसरी तरफ दिखाते हैं कि लिंग वाई की जो मदर है वो कंप्यूटर में काम कर रही होती है और कोई आके उनको कुछ बोलता है। तो वो लिंग वाई की मदर बोलती है कि तुमने क्या कहा, ज़रा फिर से कहना, ऐसा करके। तभी उनकी जो असिस्टेंट है वो आती है, बताती है कि मिस्टर मिस्टर ही जो है वो आपसे मिलना चाहते हैं इस मॉर्निंग में करके। अब ये जो मिस्टर ही हैं वो मिसेस ही मतलब लिंग वाई की मदर के फादर मिलना चाहते हैं। तो आ, इनकी जो असिस्टेंट है वो बोलती है कि मैंने सब कुछ चेक कर लिया है, आपके जो हस्बैंड यू क्यू है वो यहाँ आए हैं और वो कह रहे हैं कि वो आपको आज मिलना चाहते हैं। तो मिसेस ही जो है मतलब हमारी लिंग वाई की मम्मी जो है वो बोलती है ठीक है मैं समझ गई, एक काम करो उन्हें कॉन्फ्रेंस रूम में ले जाओ और वहाँ पर बिठाओ, यदि मेरे पास टाइम होगा काम ख़त्म करने के बाद तो मैं उनसे मिलने आऊँगी। तो असिस्टेंट बोलती है ओके मैडम और चली जाती है। अब जब ये चली जाती है तो लिंगवाई की मदर जो है बड़ी खुश हो रही होती है कि फाइनली ये आदमी मुझे देखने आया है, क्योंकि आप लोगों को पिछले एपिसोड में याद होगा कि जो लिंगवाई के फादर हैं वो एक प्रोड्यूसर हैं जो कि यूज़लेस प्रोड्यूसर हैं और वो अपने सपने पूरा करने के लिए अपने फैमिली को छोड़ के चले गए थे, तो अब वो वापस आ गए हैं। तो ये आंटी जो है मतलब लिंगवाई की मदर जो है वो बहुत खुश हो रही होती है।
और आ, सोचती है कि ये आदमी वापस क्या करने आया है, क्या वो माफ़ी मांगने आया है, क्या वो कन्फेशन करने आया है, और या वो अपना लव जो है डिक्लेयर करने आया है कि चलो अब हम अपनी लव लाइफ को फिर से स्टार्ट करते हैं करके। तभी वो सोचती है कि क्या मुझे उसको माफ़ कर देना चाहिए, क्या मुझे उसको हाँ बोलना चाहिए, क्या मुझे उसके साथ फिर से अपनी लाइफ को शुरू करने के लिए एग्री कर लेना चाहिए। और तभी ये सब वो अपने अकेले में सोच रही होती है, लेकिन जैसे ही वो बाहर आती है वो एकदम ऐसा प्रिटेंड करती है कि जैसे वो बहुत ही गुस्से वाली है और गुस्से में है, और बोलती है कि क्या तुम बहुत ही अपने ऊपर शर्मिंदा हो और इसीलिए तुम यहाँ पर आए हो, और तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो मिस्टर ही। तो जो मिस्टर ही है वो बोलते हैं कि जुनान I am sorry, मैं ना बहुत ही सेल्फिश था इतने पिछले कई सालों से, और अब मुझे ना रोशनी दिखाई दे रही है, मुझे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को सीरियसली लेना चाहिए और मुझे वो सारी चीज़ें करनी चाहिए जो मुझे करनी होंगी लाइफ में। और इतने साल मैंने अपने जो फ्रीडम को एंजॉय किया है वो मैंने सब तुम्हारी खुशियों के ऊपर मतलब ये सब एंजॉय किया है, और I am really sorry, मुझे पता है कि तुमने बहुत सफ़र किया है। तो हमारी लिंगवाई की मदर जो है और इनकी वाइफ वो बहुत यानी थोड़ा सा सैड हो जाती है और बोलती है यू क्यों मुझे बिलीव नहीं हो रहा है कि तुम वाकई में यहाँ आए हो। और फिर थोड़ा खुश भी होती है और बोलती है कि मैंने सोचा है कि मैं इसे फॉरगिव कर दूँगी। और तभी इसका हस्बैंड बोलता है कि जुनान मैं वापस आ गया हूँ, अब से मैं तुम्हें और हमारे फैमिली को सपोर्ट करूँगा और अब मैं लिंगवाई को और यी को भी प्रोटेक्ट करूँगा। तो दिखाते हैं कि लिंगवाई और यी को छींक आ जाती है, जैसे कोई हमें याद करता है तो कैसे हमें छींक आती है, वैसे इन दोनों को भी छींक आती है और ये लोग आंसू करके छींकते हैं।
अब दिखाते हैं कि यहाँ पर ही फैमिली का रीयूनियन हो रहा होता है। सब लोग अपने ड्रिंक्स लेके आते हैं और उसको चीयर्स करते हैं और सब लोग बोलते हैं कि अब ये रीयूनियन है हमारी फैमिली का। और मिस्टर ही
जो है बोलते हैं कि मैं लीड लेता हूँ करके, और फिर वो अपना ड्रिंक ख़त्म करते हैं और बोलते हैं कि जो ये शैम्पियन है वो बिल्कुल भी चीप शैम्पियन नहीं है करके। और मिसेस ही बोलती है कि तुम ज़्यादा मत पियो करके। मिस्टर ही बहुत खुश होते हैं और बोलते हैं आज मैं बहुत खुश हूँ। और मिसेस यी और मिस्टर यी दोनों देखते हैं, यहाँ Rourou और यी और हमारे CEO भी आए होते हैं और दूसरी तरफ लिंगवाई, उसकी मदर और उसके पापा भी हैं। और तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि दोनों बच्चे मेरे जो हैं अब वापस आ गए हैं और वो लोग यहाँ पर हैं। तो मिसेस यी अपने फादर को बोलती है डैड, और उनका जो बेटा है वो भी डैड बोलता है। और तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि तुम लोग किस चीज़ का वेट कर रहे हो और चलो चलो सब पियो। तभी Rourou भी अपना जूस का ग्लास उठाता है और पीने लगता है और बाकी लोग जो है वो अपना अपना शैम्पियन पीते हैं करके। और यहाँ पर ये यी भी और CEO भी पी रहे होते हैं। और तभी मिसेस ही बोलती है कि बहुत लंबा समय बीत चुका है, हमारी ये फैमिली ऐसे कब एक साथ बैठी थी लास्ट मुझे तो याद भी नहीं है, और ये बहुत अच्छी बात है कि तुम लोग सब यहाँ पर हो। और तभी मिस्टर ही ना अपने CEO की तरफ देखते हैं और बोलते हैं हाँ तुम सही कह रहे हो, बट हम लोगों के यहाँ एक एक्स्ट्रा मेंबर भी है, और वो एक्स्ट्रा मेंबर कौन है? वो हमारा CEO जो ही फैमिली से बिलोंग नहीं करता है। और सारे एल्डर्स जो हैं बड़े बुज़ुर्ग वो सब CEO और यी को देखने लगते हैं। और तभी मिसेस यी बोलती हैं कि डैड ये हमारे फैमिली का रीयूनियन है, इसको बर्बाद मत करो, और आपने कहा था कि आप जिन याओ को एम्बेरस नहीं करोगे और यह हमारे फैमिली का पार्ट भी है। तो मिस्टर ही थोड़ा अकड़ते हैं और बोलते हैं कि कौन सी फैमिली का पार्ट है और तो क्या तुम Rourou के बारे में बात कर रही हो? तो हाँ, Rourou तो वाकई में हमारे फैमिली का पार्ट है। और वो बोलता है कि चलो Rourou हम लोग टोस्ट करते हैं। तो मिस्टर ही जो है वो अपना शैम्पेन का ग्लास उठाते हैं और Rourou अपने जी जूस का ग्लास उठाता है और दोनों मिलकर चीयर्स करते हैं और एक ही घूंट में अपना जूस और वाइन पी लेते हैं। अब ये लोग खाना दिखाते हैं कि खाना खा रहे हैं, सब लोग बहुत खुश हैं। तभी हमारा CEO यी को बोलता है कि मुझे लगता है तुम्हारे ग्रैंडफादर जो है मुझे पसंद नहीं करते। तो यी अपने ग्रैंडफादर की तरफ तिरछी नज़र से देखता है, बोलता है कि तुम अकेले नहीं हो जिसे मेरे ग्रैंडफादर पसंद नहीं करते, मेरे डैड भी हैं जिसे मेरे ग्रैंडफादर जो है पसंद नहीं करते। तो दिखाते हैं कि कैसे हमारा CEO और मिसेस ही के मिसेस यी के हस्बैंड यानी यी के फादर कैसे ग्रैंडफादर को इम्प्रेस करने में लगे रहते हैं। और ये तभी बोलता है कि कोई समस्या नहीं है, तुम रिलैक्स हो जाओ और ज़्यादा चिंता मत करो, मील को एंजॉय करो। तो Rourou और जो CEO है वो ओके बोलते हैं और देखते हैं कि वो लोग खाना खा रहे हैं। अब लिंगवाई भी उनकी तरफ देखती है और लिंगवाई जो है वो बोलती है CEO को, क्या तुम अपने आप को थोड़ा कंट्रोल कर सकते हो, तुम इस तरीके से पूरी रात यी को देख रहे हो करके। तो CEO अपने मन में सोचता है कि लगता है लिंगवाई भी मुझे पसंद नहीं करती है। अब दूसरी तरफ देखते हैं कि मिसेस ही अपनी बेटी से बात कर रही होती है और यहाँ पर लिंगवाई के माता-पिता एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं और Rourou खाना खाने में बिजी होता है और ये इन सबको देख रहा होता है और ये को एकदम से बिग हेड की याद आ, आने लगती है। तभी CEO पूछता है कि क्या तुम ठीक हो? तो ये बोलता है पता नहीं क्यों मैं बिग हेड को थोड़ा मिस कर रहा हूँ। और तभी CEO बोलता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम मिस ज़रूर कर रहे हो, लेकिन हम उसे फिर आज रात को देख सकते हैं। और तभी ये दोनों को अपने रात की इंटीमेसी भी याद आती है और दोनों ब्लश करने लगते हैं और इधर उधर देखने लगते हैं और Rourou को कुछ समझ में नहीं आता कि क्या चल रहा है। अब रात हो जाती है और अब ये तीनों के तीनों बिस्तर में लेट जाते हैं और तभी Rourou पूछता है क्या तुम लोग तैयार हो ड्रीम्स में जाने के लिए? तो दोनों बोलते हैं हाँ हम लोग तैयार हैं। तो Rourou बोलता है चलो फिर चलते हैं और दोनों अपनी आंखें बंद करते हैं और सोने की कोशिश करते हैं। अब दिखाते हैं कि तीनों बिस्तर में सो रहे हैं, पर ये जो है कि उसको नींद नहीं आ रही होती, उसे बहुत नर्वस फीलिंग होता है और वो अपने मन में सोचता है कि कितना टाइम और लगेगा मुझे सोने में। और तभी देखते हैं कि टाइम बढ़ता ही जा रहा है और ये अपने मन में सोचता है कि मैं सो गया हूँ। फिर वो बोलता है नहीं मैं नहीं सो पा रहा हूँ। तो ये बोलता है लेकिन मुझे सोना होगा, अदरवाइज़ मुझे Rourou अपने ड्रीम्स में कैसे ढूंढेगा यदि मैं सोऊंगा ही नहीं तो। और तभी ये अपने आप को मोटिवेट करता है कि कम ऑन कम ऑन सो जाओ करके। अब क्या होता है, Rourou तो अपने ड्रीम्स में पहुंच जाता है क्योंकि Rourou तो बहुत जल्दी सो जाता है, वो एक बच्चा है आखिरकार। Rourou और बिग हेड जो है वो डकी की सवारी लेते हैं और निकल पड़ते हैं अपने ड्रीम्स में। अब क्या होता है कि Rourou अपनी डकी के ऊपर बैठा होता है बिग हेड के साथ और CEO पैदल चल रहा होता है। CEO बोलता है कि Rourou हम इतनी देर से चल रहे हैं, हमको अभी तक ये मिला नहीं है, क्यों नहीं मिला होगा? तो Rourou इधर उधर देखता है और सोचता है कि मैं ये को ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ, मुझे लगता है इस तरफ होगा ये। तो बिग हेड भी थोड़ा सा रिस्पॉन्स देता है। अब CEO और Rourou उस तरफ जाते हैं और तभी इस CEO को दिखाई देता है कि कोई उसके बारे में ड्रीम कर रहा है। और CEO जब देखता है अपनी तस्वीर को बादलों के बीच में तो वो सोचता है अरे ये तो मैं हूँ, तो क्या कोई मेरे बारे में ड्रीम कर रहा है क्या? तो फिर CEO को याद आता है कि Rourou ने कहा था कि वो जो है उन लोगों की ड्रीम्स को कनेक्ट कर सकता है और वो भी उन लोगों की जिनको वो जानता है। और तो वो सोचता है, Rourou बोलता है कि आ, मतलब जिन लोगों को मैं जानता हूँ उनके मैं ड्रीम्स देख सकता हूँ, पर मैं उनके ड्रीम्स के अंदर नहीं जा सकता और तभी वो लोग मुझे नहीं देख सकते हैं। लेकिन तो CEO वहाँ पर खड़े होकर देखता है कि उसके बारे में कोई ड्रीम देख रहा है। तो CEO अपने मन में सोचता है कि इसका मतलब ये है कि जिसके ड्रीम को मैं देख रहा हूँ उस इंसान को मैं जानता हूँ। तो Rourou बोलता है फैंग फैंग। तो CEO बोलता है कि Rourou बिग हेड तुम लोग क्या जाके यी को ढूंढ सकते हो, मैं इस तरफ देखता हूँ, शायद यी इस तरफ हो। तो Rourou फट से तैयार हो जाता है, बोलता है ओके, और अपने मन में सोचता है कि मैं अभी तक यी को क्यों नहीं ढूंढ पा रहा हूँ, क्या वो इस तरफ होगा। और फिर बिग हेड और Rourou अपनी डकी पे बैठते हैं और एक दूसरे डायरेक्शन में चले जाते हैं।
CEO वहीं खड़ा रह जाता है क्योंकि वहाँ पर उसको क्यूरियोसिटी होती है कि कौन उसके बारे में सपना देख रहा है। तो उसे सुनाई देता है जिन जिन याओ तुम आ, आ, इसको मेरे पास से कैसे ले जा सकते हो। एक्चुअली में CEO की जो छोटी आंट है उनका सपना चल रहा होता है और छोटी आंट जो है अपने सपने में CEO को देख रही होती हैं और तभी CEO देखता है कि ये उसकी छोटी आंट है और वो बोलता है कि ये उनका ड्रीम है, पर वो मेरे बारे में क्यों ड्रीम देख रही है और उनका जो फेस है वो इस तरह का अजीब सा क्यों दिख रहा है, वो तो ऐसी है ही नहीं, वो तो हमेशा मुस्कुराती रहती है, तो वो इस तरीके से क्यों बिहेव कर रही हैं। तो ड्रीम में दिखाते हैं कि जो आंटी हैं वो बोल रही है कि मेरा बच्चा मुझे वापस दे दो, ये मेरा बच्चा है। तो CEO सोचता है कि इसका बच्चा क्या ये बिग हेड के बारे में बात कर रही है। और तभी CEO अपने ड्रीम्स में बोलता है कि वो बच्चा मेरा है, तुम्हें तो ये बात पता है और ये मेरा बच्चा है और ये मेरे से ही बिलोंग करेगा। तो CEO अपने मन में सोचता है कि आखिरकार मैं ये बोल क्या रहा हूँ आंटी के सपने में, क्योंकि बेसिकली हमारे CEO का तो बच्चा वैसे भी बिग हेड नहीं है, लेकिन आंटी के माइंड में ऐसा है कि जिस बच्चे को वो अपने घर में लाई हैं वो हमारे CEO का बच्चा है। तो आंटी के जो ड्रीम्स हैं वो इसी तरह के चलते हैं और वो बोलती हैं कि बिग हेड जो है वो मेरा बच्चा है और तुम उसे मेरे पास से ले नहीं जा सकते और तुम बस नहीं ले जा सकते। और तभी दिखाते हैं कि CEO बोलता है सपने में कि ये मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। और मैं तब CEO सोचता है क्या मैं बिग हेड को ले जाने की कोशिश कर रहा हूँ और आंट यू यान जो है उनका ड्रीम इस तरीका क्यों है कि मैं उनके सपने में उनका बच्चा ले जाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब दिखाते हैं कि आंटी अपने सपने में देख रही है कि CEO से बोल रहा है कि तुम एक गंदे चोर, तुमने बिग हेड को मेरे पास से चुराया और अब तुम कह रहे हो कि ये तुम्हारा बच्चा है और तुम इस बच्चे को डिज़र्व नहीं कर सकते हो। तो आंटी बोलती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे ऐसा कहने की। CEO खड़े होकर ये सारे ड्रीम्स को देख रहा होता है और अपने मन में सोचता है कि मैं तो ऐसे शब्द कभी भी आंटी को नहीं कह सकता हूँ, क्या वो मेरे बारे में इस तरीके सोच इस तरीके से सोचती है। और तभी वो सोचता है कि ऐसा क्यों है। और जो ग्रैंडपा के साथ में तो वो हमेशा बहुत ही अच्छा पेश आती है और मेरा भी बहुत ज़्यादा केयर करती है, तो वो इस तरह का ड्रीम मेरे बारे में क्यों देखेगी।
और तभी वो अपने मन में सोचता है कि क्या ये सच है कि जो हम ड्रीम देखते हैं वो हमारा डीपेस्ट सीक्रेट होता है। तो वो CEO दिखाते हैं कि सपने में कैसे अपनी आंटी से बात कर रहा है और ये सपना आंटी का चल रहा है। तो CEO बोलता है कि तुम्हें पहले से पता था कि तुम्हारी मदर जो है उन्होंने एक डर्टी ट्रिक यूज़ करी और वो मेरे ग्रैंडफादर के साइड में आके रहने लगी। तुम और अंकल जैंग और आंटी यूलिंग जो है वो हमारे फैमिली के राइटफुल लोग नहीं हो, हायर्स नहीं हो करके। बट मेरे फादर और जो ग्रैंडफादर ने ने तुम लोगों को इधर पे रखा वो भी क्योंकि वो मेरे मेरे फादर की वजह से और उनका जो हार्ट है वो बहुत सॉफ्ट है इसीलिए। और उन थैंक्स टू हिम और तुम उन लोगों के मतलब मेरे ग्रैंडफादर ने जो तुम्हें इतने अच्छे से रखा, इतना अच्छा लाइफ दिया और ये सब तो तुम इमेजिन भी नहीं कर सकते थे कभी। और लेकिन तुम तीनों ने क्या किया, तुम तीनों को तो कोई ग्रेटिट्यूड भी नहीं है। और ऊपर से जो चीज़ तुम्हारी है नहीं वो चीज़ को तुमने अपने पास रखने की कोशिश की, तो तुम कितने बेशरम हो करके। तो आंटी बहुत गुस्से में आ जाती है और अपने सपने में जिनियाओ को डांटती है कि शटअप, तुम्हें कुछ भी नहीं पता है और तुम्हें तो पहली बार जब तुम बॉर्न हुए थे, मतलब जब तुम्हारा बर्थ हुआ था तो तुम्हें तो तभी बॉर्न नहीं होना चाहिए था और तुम्हारे जो पिता हैं वो मरना उनके लिए सही था, वो सही अच्छा हुआ कि वो मर गए करके। और अब जो फैंग फैमिली है वो मेरी है, तुम्हारी नहीं है और तुमको तो कभी भी बॉर्न नहीं होना चाहिए था, यदि तुम बॉर्न नहीं होते तो ऐसा नहीं होता। अब तभी दिखाते हैं दूसरी तरफ कि हमारा जो यी है वो उसको अभी भी सोने में डिफ़िकल्टी हो रही है। वो किसी किसी तरह सोने की कोशिश करता है और बोलता है क्या मैं सो गया। तभी उसको आवाज़ सुनाई देती है Rourou की, जिसमें Rourou बोल रहा होता है यी मैंने फाइनली तुम्हें ढूंढ लिया है। बिग हेड और Rourou जो है यी को सपने में लेने आते हैं। तो यी को लगता है कि अब वो सो गया तभी उसे Rourou दिखाई दे रहा है। तो Rourou पूछता है कि इतनी देर क्या लग गई, तुम क्या करने में बिजी हो गए थे, मैं तुम्हें कितनी देर से ढूंढ रहा हूँ करके, लेकिन तुम अभी तक मिले ही नहीं मुझे। और बिग हेड भी थोड़ी सी साउंड निकालता है और तभी ये उठता है सपने में और बोलता है कि मैं थोड़ा नर्वस था और मुझे सोने में बहुत प्रॉब्लम हो रही थी। तो Rourou बोलता है ठीक है चलो चल के खेलते हैं और मुझे ना नाइट एंड मॉन्स्टर वाला गेम खेलना है। तो बिग हेड भी तैयार हो जाता है। तभी पूछता है कि फैंग फैंग कहाँ है, क्या वो नहीं आया आ, और क्या उसे भी इस सोने में प्रॉब्लम हो रही है क्या। तो Rourou बताता है वो तुम्हें ढूंढने के लिए दूसरे डायरेक्शन में गया है। और वो बोलता है कि बिग हेड तुम यहाँ यी के साथ में रहो, मैं जाता हूँ और फैंग फैंग को यहाँ पर लेके आता हूँ। तो बिग हेड चूँकि Rourou की सब बात मानता है तो वो इशारों में बोलता है ओके। अब Rourou जो है अपनी डकी की सवारी लेता है और जल्दी से भाग जाता है।
और तभी ये सोचता है कि मुझे लगा था कि मैं शायद फैंग फैंग के ड्रीम्स के अंदर भी झांक के देख सकता हूँ। अब क्या होता है, वो बिग हेड को अपनी गोदी में लेता है क्योंकि बिग हेड उसके कपड़े खींच रहा होता है। और तभी ये बोलता है कि बिग हेड मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। बिग हेड भी बहुत खुश हो रहा होता है। और ये बोलता है क्या तुमने मुझे मिस किया और मैं तुम्हें हर दिन मिस करता हूँ। ऐसे करके वो बिग हेड जो है यी की उंगली के साथ खेलने लगता है। और तभी ये उसको गोद में लेके बोलता है कि मुझे ऐसा लगता है कि तुम थोड़े बड़े हो गए हो, तुम्हारे आर्म्स और लेग्स जो है वो पहले की अपेक्षा बड़े लग रहे हैं। तो बिग हेड बहुत खुश होता है। और दूसरी तरफ दिखाते हैं Rourou जिस जो बोलता है कि हम लोग आ गए हैं। और तभी हमारा ये जो बिग हेड को अपने हाथों में पकड़ा होता है वो बोलता है इतनी जल्दी आ गए। और तभी वो देखते हैं कि जो हमारा CEO है वो भी डकी पे बैठा हुआ है, लेकिन वो बहुत ही सैड और खोया खोया सा है। और तभी ये जो है उसकी डकी रुकती है, Rourou उतर जाता है, लेकिन CEO अभी भी डकी पे बैठा रह जाता है। तो ये बोलता है कि जिन याओ, तो तभी CEO को होश आता है और बोलता है कि अच्छा हम लोग पहुंच गए। और तभी बोलता है हाँ ये बहुत अमेजिंग था और मुझे बहुत विश्वास करने में बहुत तकलीफ़ हो रही है कि हम दिन में तो काम करते हैं और रात में इस तरह हम मिल सकते हैं। और हम लोग को रात में जब इस तरह मिलते हैं तो हम लोग जब सवेरे उठते हैं तो हमें कोई थकान भी नहीं लगती। और ऐसा लगता है कि ये एक सपने की, इस सपनों में मिलने का जो सपना है वो बहुत ही अच्छा है। तो CEO थोड़ा हंसता है और Rourou अपनी तारीफ़ करता है कि देखा मैं कितना औसम हूँ करके। तो यही बोलता है ऑफ कोर्स तुम बहुत ही अच्छे हो। और तभी ही जो है जिन जिन याओ का हाथ पकड़ता है, बोलता है चलो मेरे साथ आओ, हम उधर देखते हैं। और तुम्हें नहीं लगता कि बिग हेड थोड़ा सा बड़ा हो गया है? देखो उसके आर्म्स एंड लेग्स जो हैं वो पहले की अपेक्षा बड़े दिख रहे हैं। तो जो बिग हेड है वो भी थोड़ा सा ऊपर होके अपने आप को दिखाता है। और तभी CEO बोलता है हाँ ये थोड़ा सा बड़ा हो गया है। लेकिन जैसे ही वो बिग हेड को देखता है उसके दिमाग में एक बात पॉपअप होती है जो कि उसकी आंटी ने सपने में कही थी और CEO ने भी कहा था कि तुम डर्टी थीफ, तुमने बिग हेड को मेरे से चुरा लिया है करके। तो CEO को ये बात याद आती है कि बिग हेड को किसी ने चुराया है और वो बिग हेड को बहुत गौर से देख रहा होता है। और ये बोलता है कि बच्चे जो होते हैं कितनी जल्दी बड़े हो जाते हैं और मुझे लगता है कि बहुत जल्दी ये बात करना भी सीख जाएंगे। और लेकिन मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि जो बिग हेड है उसका पहला शब्द क्या होगा करके, और तुम्हें क्या लगता है कि ये क्या बोलेगा करके।
तभी ये नोटिस करता है कि CEO का ध्यान थोड़ा सा भटका हुआ है। तो वो पूछता है कि जिन ग्याओ क्या तुम ठीक हो? तो CEO बोलता है हाँ मैं ठीक हूँ, बस मैं बिग हेड की क्यूटनेस में खो गया था। अब क्या होता है, बिग हेड जो है वहाँ पर खेल रहा होता है, लेकिन यी के मन में बहुत सारे सवाल चलना शुरू हो जाते हैं। और ये बोलता है कि कि Rourou मैंने ना एक बहुत ही वियर्ड सा क्लाउड देखा है उस तरफ, हो सकता है उसमें कोई मॉन्स्टर वगैरह हो, क्यों ना तुम उस क्लाउड को जाके देखो तो और तुम वहाँ जाके उस क्लाउड के साथ फाइट भी कर सकते हो। तो Rourou बोलता है ओके मैं वहाँ जाता हूँ और देखता हूँ। अब ना Rourou जा चुका होता है बिग हेड के साथ, अब सिर्फ हमारा CEO ये अकेले बचते हैं। तो ये बोलता है कि देखो वो लोग चले गए हैं, तो अब हम आ, मतलब ये सोच रहा होता है कि कल की तरह ही वो लोग आज भी इंटीमेट होंगे, लेकिन हमारा जो CEO है वो अभी भी कुछ खोया खोया सा है। अब दोनों एक दूसरे को देखते हैं और तभी ये अपने मन में सोचता है कि मैंने इतना सब कुछ बोल दिया, Rourou को भी भगा दिया, लेकिन अभी तक CEO कुछ भी रिएक्ट नहीं कर रहा है। तो क्या वो ऐसा सोच रहा है कि मैं पहले पहल करूं? तो ये बोलता है ठीक है ठीक है कोई बात नहीं, आज मैं पहले पहल करता हूँ करके। और वो CEO का हाथ पकड़ता है और तभी CEO बोलता है कि तुम्हें ऐसा लगता है क्या कि हर इंसान के दो साइड्स होते हैं? तो CEO आगे बोलता है कि जो लोग होते हैं कई बार वैसे नहीं दिखाई देते जैसे वो अंदर से होते हैं, और उनके जो दिमाग में थॉट्स चलते हैं, मतलब विचार चलते हैं, वो बहुत ही डार्क होते हैं। तो यही को समझ में नहीं आता कि CEO क्या बात कर रहा है। तो वो पूछता है क्या कहा तुमने? और तभी CEO पूछता है क्या तुम्हें, तुम क्या सोचते हो मेरी आंटी यूयान के बारे में? तो हमारा ये फिर कंफ्यूज हो जाता है और हमने मन में सोचता है कि अचानक से बिना किसी बात के ये हमारा CEO आंटी के बारे में क्यों बात कर रहा है। और वो सोचता है ये किसी टाइप का आ, मतलब इंटीमेट करने के लिए जो उनका प्रोसेस है कुछ उसमें ये शामिल है क्या। तो CEO बोलता है ये और मुझे ऐसा लगता है कि बिग हेड जो है वो मेरी आंटी का बच्चा नहीं है करके। तो ये फिर कंफ्यूज हो जाता है और बोलता है क्या मतलब तुम्हारा। अब क्या होता है, CEO बताता है कि मुझे ऐसा लगता है कि जो बिग हेड है वो हमारी आंटी का असली बच्चा नहीं है। और तभी ये को होश आता है और उसे लगता है कि ये हमारे फोर प्ले की तरह साउंड नहीं कर रहा है करके, और क्या चल रहा है करके, क्योंकि ये जो है बहुत ही कंफ्यूज हो रहा होता है। और तभी CEO बोलता है कि सॉरी, मेरा जो हेड है, मेरा जो दिमाग है अभी सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, मैंने कुछ ऐसा देखा जो मुझे नहीं देखना चाहिए था और आ, मैं अभी भी श्योर नहीं हूँ कि जो मैंने देखा वो सच है या नहीं है।
तो ये CEO बोल CEO बोलता है कि ठीक है, कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये अपने मन में सोचता है कि कैसे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये बादलों पे बैठ जाता है और बोलता है इधर आओ, मेरे साथ बैठो और मुझे बताओ तुमने क्या देखा, क्योंकि तुम जो है कुछ भी सेंस नहीं बन रहा है तुम्हारी बातों से, और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि जो बिग हेड है वो तुम्हारी आंटी का बच्चा नहीं है करके। और तभी CEO बताना शुरू करता है कि जब भी Rourou मुझे तुम्हारे ड्रीम में लेते लेके आता है तो हम एक एरिया की तरफ से गुज़रते हैं जहाँ हम बहुत सारी डिफरेंट चीज़ें देख देख सकते हैं। और ना वहाँ पर उसने मुझे कहा था, Rourou ने कहा था कि जो ये दूसरी चीज़ें हैं वो दूसरों के सपने हैं, और मुझे ऐसा लगता है जैसे कि हम मूवी देख रहे हों करके, और जो हमें दूसरों के दिल में क्या है वो हमें मूवी के द्वारा समझाया जा रहा हो। तो मैंने आते वक्त तुम्हारे माता पिता को देखा, मिस्टर ही को देखा, Rourou को देखा। आ, तो ये बोलता है अच्छा तो तुमने किसी और के ड्रीम्स को देखा। तो CEO बोलता हाँ मैंने अपनी आंट यूआन के ड्रीम को देखा। तो ये बोलता है तो अकॉर्डिंग टू हर, मतलब उसके हिसाब से बिग हेड जो है वो तुम्हारा सन है, है ना। तो ये बोलता है कि लेकिन यदि बिग हेड तुम्हारा सन है तो ये तुमने कब पैदा किया, मुझे क्यों नहीं बताया, और बिग हेड तुम्हारा बच्चा कैसे है। तो जो CEO है वो एकदम से होश में आ जाता है और फटाफट एक्सप्लेन करने लगता है डर के मारे कि नहीं नहीं वो मेरा बच्चा नहीं है, मैं कसम खाता हूँ, मेरा इससे कुछ लेना देना नहीं है। और तभी ये जो है हंसता और बोलता है अरे मैं तो मजाक कर रहा था। और फिर उसके बाद सीरियस होके यही बोलता है कि मुझे ऐसा लगता है कि जो तुम्हारी आंटी का ड्रीम था वो इसलिए ऐसा सपना था क्योंकि उन्हें हो सकता है किसी चीज़ का गिल्ट हो, और लेकिन वो सच है या नहीं, और यदि ये तुम ये जानना चाहते हो तो इसके लिए तुम्हें एक प्रूफ, प्रूफ को जुगाड़ना होगा, और जब तक तुम्हें प्रूफ नहीं मिलेगा तब तक तुम्हें शांति नहीं होगी और सच्चाई तुम्हारे सामने नहीं आएगी। तो इन चीज़ों के ऊपर सोचने से तो अच्छा है कि तुम इन सारी चीज़ों से जल्दी से जल्दी डील कर लो, और नहीं तो तुम्हारे जो बाल हैं वो गिर जाएंगे यदि तुम इस तरीके से स्ट्रेस लोगे, और मैं किसी भी टकले आदमी के साथ अपना जीवन नहीं बिताना चाहता हूँ। तो CEO बोलता है कि अरे मैं टकला नहीं होऊंगा। तो ये बोलता है हाँ अच्छा है कि यदि तुम टकला ना हो तो। और तभी CEO बोलता है हाँ तुम सही कह रहे हो, मुझे श्योर करना पड़ेगा इन चीज़ों को। और मुझे एक स्ट्रेंज फीलिंग हो रहा है कि बिग हेड जो है वो अपने मन में सोचता है कि बिग हेड जो है वो यी के बहुत क्लोज है, तो क्या बिग हेड और यी का कोई रिलेशनशिप है क्या? अब क्या होता है, यी बोलता है कि चलो तुमने इतनी सारी बातें मुझे बताई तो मैं भी जाके उन लोगों का ड्रीम्स देखना चाहता हूँ, क्या तुम मुझे ले जा सकते हो वहाँ पर? तो CEO बोलता है हाँ ठीक है, हम लोग उस, मुझे वो रास्ता याद है। CEO बोलता है कि मुझे वो रास्ता याद है और वो यहाँ से दूर नहीं है। अब वो दोनों आगे आगे बढ़ते हैं, उन्हें काफ़ी सारे डक्स दिखाई देते हैं। वो लोग मुस्कुराते हुए आगे बढ़ते हैं और एक क्लाउड और डकी पे बैठ के आगे निकल जाते हैं। अब यहाँ पर दिखाते हैं CEO की आंटी, लेकिन ये आंटी का वो टाइम है जब ये जवान होती है और यहाँ पर फिर से आंटी ही ड्रीम्स देख रही है, सपना देख रही है, लेकिन इस बार आंटी के सपने में कुछ और दिखाई देता है। और तभी जो ये बोलता है कि ये जो ड्रीम है थोड़ा सा अलग लग रहा है, और क्या ये तुम्हारी आंटी है? क्या ये उस टाइम का ड्रीम है जब तुम्हारी आंटी यंग थी? तो दिखाते हैं कि उस ड्रीम में एक और एक आदमी है जो फ़ोन पे बात कर रहा होता है, बोलता है ठीक है मैं इस वक्त आ जाऊंगा, और उसकी आंटी पीछे से इस आदमी की बातें सुन रही होती है। और ये आदमी बोलता है क्या तुम मुझे कुछ हिंट दे सकती हो? तभी वहाँ से फिर कोई आवाज़ आती है और ये जो आदमी है वो बोलता है ठीक है ठीक है, मैं अब आगे नहीं पूछता हूँ, तुम मेरा इंतज़ार करो, मैं घर पहुँचता हूँ। अब ये जो आदमी है वो कोई और नहीं होता है, बेसिकली ये हमारे CEO के फादर हैं जो एक्सीडेंट में मर चुके होते हैं। अब यहाँ पर दिखाते हैं CEO के फादर का एग्जैक्ट चेहरा कि CEO के फादर कैसे दिखाई देते हैं करके। अब CEO देखता है और सोचता है क्या ये आदमी मेरे बिल्कुल मेरे जैसे ही दिखता है। तभी दिखाते हैं कि उस आदमी को, मतलब उसके फादर को किसी ने पीछे से आवाज़ दी और कहा है ब्रदर। तो पीछे दिखाते हैं कि यूआन खड़ी है, यानी इनकी छोटी आंटी खड़ी है, और पूछती है कि आप कहाँ जा रहे हो करके। तो CEO के फादर बोलते हैं कि मेरी वाइफ ने मुझे आज सरप्राइज़ देने का विचार किया है, लेकिन वो मुझे बता ही नहीं रही है कि क्या सरप्राइज़ है, और तो मैं घर जा रहा हूँ उसे देखने के लिए। तो ये बोलते हैं कि ये आदमी तुम्हारी तरह दिखता है। तो CEO बोलता है कि मैंने इसे कहीं तो पिक्चर में देखा है, ऐसा लग रहा है कि ये मेरे फादर हैं। तो ये बोलता है अच्छा ये तुम्हारे फादर हैं। अब दिखाते हैं आ, कि जो आंटी हैं वो CEO के फादर को पूछती हैं क्या तुम्हारा जल्दी जाना ज़रूरी है क्या? आ, तो CEO का फादर बोलते हैं कि तुम घर के अंदर जाओ, तुम्हारी मदर नहीं तो तुम्हारी चिंता करेगी। आ, और उसके बाद कहता है जाने से पहले पूछता है कि क्या तुम्हें कुछ चाहिए, तो छोटी आंटी ना उसके भाई का हाथ पकड़ लेती है, मतलब CEO के फादर का हाथ पकड़ती है और बोलती है कि ठीक है तुम ड्राइव सेफली करना करके। और CEO के फादर बहुत खुश होते हैं और कार का शीशा चढ़ाते हैं और ओके बोलते हैं और निकल पड़ते हैं। अब जो आंटी है वो वहाँ CEO के फादर की गाड़ी को जाता हुआ देखती है और उसको थोड़ा सा पसीना पसीना भी आ रहा होता है। और तभी ये बोलता है कि तुम्हारी आंटी जो है कुछ इस तरह की दिख रही है। तो CEO बोलता है कि ये क्या तुम आंटी के पीछे जो कैलेंडर है उस पर डेट देख सकते हो क्या? तो ये बोलता है हाँ, और वो पंद्रह अगस्त का तारीख है। तो CEO का चेहरा एकदम से डार्क हो जाता है और वो सोच में पड़ जाता है क्योंकि पंद्रह अगस्त के दिन ही उसके पापा ड्राइव करते हुए आ रहे थे और एक एक्सीडेंट हुआ था और जिस एक्सीडेंट में उसके पापा मर गए थे। अब क्या होता है, आंटी ये का ये सपना ख़त्म होता है और आंटी जो है वो डर के मारे उठ जाती है क्योंकि आखिरकार उसे इस एक्सीडेंट के बारे में पहले से ही पता था। अब जैसे ही वो डर के मारे उठती है तो उसका हस्बैंड बोलता है युवान क्या हुआ, क्या तुम ठीक हो? तो उसकी आंटी बताती है कि हाँ मैंने एक ड्रीम देखा उस दिन के बारे में कि मेरे भाई का एक्सीडेंट हो गया है। तो उसका हस्बैंड बोलता है कि ठीक है कोई बात नहीं, जो पास्ट था वो पास्ट था, अब उसके बारे में मत सोचो, तुम बहुत लंबे समय से इस बात को सोच सोच के स्ट्रेस आउट हो रही है। तो आंटी बोलती है कि हाँ तुम सही कह रहे हो। और तभी वो पूछती है कि बिग हेड कहाँ है, तो उसका हस्बैंड बोलता है कि वो अपने बिस्तर में सो रहा है। अब दिखाते हैं कि बिग हेड भी फाइन है और सो रहा है। तब आंटी जो है करवट बदलती है और बोलती है कि मुझे शायद अपने भाई को उस दिन जाने से रोक लेना चाहिए था, मुझे पहले से ही पता था कि उसकी कार के ब्रेक्स को फेल कर दिया गया है, फिर भी मैंने उसे कार में बैठ के जाने दिया। तो आंटी का हस्बैंड बोलता है कि लेकिन तुमने उसे कहा था कि वो ड्राइव सेफ करे, तो उसने शायद तुम्हारी बात को सुना नहीं होगा। तो आंटी बोलती है लेकिन मुझे बाद में पता चला और कि उसकी वाइफ उसको क्या सरप्राइज़ देना चाहती थी। उसकी वाइफ उसे ये बताना चाहती थी कि वो प्रेग्नेंट है। यदि मैं तुम्हें सही सच बताऊं तो मेरा भाई मेरे मुझे बहुत प्यार करता था और मैं उसको पसंद भी करती थी, पर मेरी माँ हमेशा कहती थी कि मेरा भाई हमारी सारी प्रॉपर्टी ले लेगा, क्योंकि ये जो थे एक्चुअली CEO के फादर के सौतेले भाई बहन हैं, इसीलिए जो ये आंटी की मदर हैं वो हमेशा CEO के फादर के बारे में और CEO के बारे में गलत ही सोचती आई हैं। तो हस्बैंड बोलता है कि तुम ज़्यादा मत सोचो करके, तो आंटी बोलती हैं ओके। अब क्या होता है, ये जो इनका सपना ये लोग देख रहे थे, आंटी का जो सपना था वो हमारे CEO और यी ने भी देखा। तो यी को बहुत फ़िक्र होती है क्योंकि इसमें इनको पता चला कि आंटी को भी पता था कि इसके पापा का कैसे एक्सीडेंट हुआ करके। तो वो पूछता है कि जिनयाओ तुम ठीक हो क्या? तो CEO बोलता है हाँ मैं ठीक हूँ। इसके ड्रीम्स ने मेरे काफ़ी सारे सस्पिशियस एक्टिविटी को जो है और डाउट्स को क्लियर कर दिया है। और जो सारे डिटेल बहुत ही अजीब दिख रहे थे अब वो धीरे धीरे मुझे क्लियर होने लगे हैं। और मैंने ये एक्सीडेंट के बारे में पास्ट में भी इन्वेस्टिगेट किया था, लेकिन कुछ चीज़ें सही तरीके से नहीं पता चली थी, लेकिन अभी वो चीज़ें क्लियर हो रही हैं करके। और तभी उसके दिमाग में आता है कि सबसे पहले तो उसे जाके बिग हेड की आइडेंटिटी को कंफर्म करना चाहिए, उसके बाद मैं दूसरी चीज़ों के बारे में इन्वेस्टिगेट करूँगा। दूसरी चीज़ों से यहाँ मतलब है वो अपने फादर का कार एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेट करना चाहिए और एक दिन तो सच्चाई सामने आ ही जाएगी। अब क्या होता है, दूसरी तरफ दिखाते हैं हॉस्पिटल, और तभी हमारा CEO डॉक्टर के सामने बैठा होता है, बोलता है क्या रिज़ल्ट आ गए हैं क्या? तो डॉक्टर बोलता है कि हाँ, DNA टेस्ट के हिसाब से वो लोग फादर एंड सन हैं। ये सुन के तो CEO की आंखें बड़ी बड़ी हो जाती है और वो अपने मन में सोचता है कि मुझे पता था कि बिग हेड जो है वो यी ई का बेबी है करके।
अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि सुबह हो चुकी है, यी जा चुका है और सब लोग बोलते हैं कि सब लोग अपना रैप अप करो करके, और सब लोग बधाई देते हैं और बोलते हैं ग्रेट जॉब यी, कॉन्ग्रेचुलेशंस, तुम्हें बहुत बड़ी सक्सेस मिली है। यी के हाथ में फूलों का गुलदस्ता होता है और वो कुछ पेपर साइन कर रहा होता है और बोलता है थैंक यू करके। अब यी के साथ सब लोग फ़ोटो भी खिंचाते हैं, बहुत खुश होते हैं सब लोग कि यी का प्रोजेक्ट जो है कंप्लीट हो गया है। और तभी हमारा रैन रैन पूछता है कि ये तुम्हारा नेक्स्ट प्लान क्या है, क्या तुम्हारे पास कोई और भी मूवी शूट्स हैं क्या? तो ये बताता है नहीं, मेरे पास कुछ भी शूट्स नहीं है, मुझे बस इवेंट्स में जाना है और उसे अटेंड करना है और मैं थोड़ा सा ब्रेक लेना चाहूँगा। क्योंकि ये ब्रेक इसलिए लेना चाहता है क्योंकि उसको पता रहता है कि CEO का मेंटल कंडीशन अभी ठीक नहीं है, आखिरकार उसको उसके फादर के एक्सीडेंट का राज पता चल गया है करके। और वो बोलता है कि मेरा बॉयफ्रेंड जो है उसको किसी चीज़ की टेक केयर करना है तो मैं थोड़ा ब्रेक लूँगा। तो रैन बोलता है तुम्हारा बॉयफ्रेंड, तो ये बोलता है अरे अपना वॉइस जो है थोड़ा कम करो। और तभी रैन बोलता है ऐसा नहीं है कि मुझे तुमसे जलन हो रही है, बट मुझे ऐसा लगता है कि तुमको थोड़ा टाइम रेस्ट करना चाहिए और ज़रूर दूसरी मूवीज़ भी जल्दी आएंगी और तुम्हें उनके प्रीमियर्स और प्रोमोज़ को भी प्रमोट करना पड़ेगा करके। और तो ये ये वाला चांस लो और अपने बॉयफ्रेंड के साथ कुछ दिन बिताओ और ये चांस को तुम वेस्ट मत करना। और तो ये बोलता है इतनी जल्दी प्रीमियर वगैरह आ जाएगा। और फिर अपने मन में सोचता है हाँ तुमने सही कहा, क्योंकि मिस्टर लिन ने भी कहा था कि वर्क वर्कलोड बढ़ेगा और तभी उन्होंने मुझे कहा था कि मुझे अपना जल्दी जल्दी सब कुछ करना चाहिए।
और तभी रैनन बोलता है तो ठीक है तुम जाओ और कुछ दिन रिलैक्स करो और फिर मूवीज़ जल्दी से चालू हो जाएंगी नई वाली। और मूवीज़ जो है बहुत पॉपुलर एक्टर जो होते हैं मूवी में उनको बहुत सारा एफर्ट डालना पड़ता है अपने मूवीज़ को प्रमोट करने के लिए। तो तुम थोड़े दिन आराम करो और उसके बाद वापस पूरी एनर्जी के साथ यहाँ पर काम करना हो। और जैसे ही मूवीज़ ख़त्म होंगी हम मैं जाके जिम में वर्कआउट करेगा करूँगा करके। तुम्हारे पास एक हफ़्ता है और तुम लोगों ने बहुत सारा टाइम एक साथ गुजारा नहीं है। और वो बोलता है कि तुम लोगों को शायद एक साथ ज़्यादा टाइम बिस्तर में गुजारना चाहिए। और तभी ही को शर्म आती है और वो सोचते हैं क्या ये सब इतना ऑब्वियस था कि दूसरे लोगों को भी समझ में आता है। तो रैनरन बोलता है क्या मैं सच बोल रहा था, मैं तो बस तुम्हारा मजाक उड़ाता मजाक उड़ा रहा था। और तभी ही बोलता है कि हमने सिर्फ एक ही बार किया, वो भी ड्रीम्स में। और उसके बाद और उसके बाद जैसे कि CEO का इंटरेस्ट मेरे में ख़त्म हो गया हो और मैंने कई बार उसको रात को हिंट भी दिए लेकिन कुछ नहीं हुआ। और मुझे ऐसा लगता है कि जिनयाओ जो है वो थोड़ा सा हेजिटेट कर रहा है। क्या ऐसा तो नहीं कि कुछ हो गया हो उस दिन के एक्सीडेंट के बाद से। और मुझे नहीं पता कि मैं ये सारी बातें कैसे बताऊँ। और तभी रैन रैन के मन में बहुत सारे विचार चलते हैं और वो बोलता है ऐसा भी तो हो सकता है कि जो CEO CEO है अब वो तुमसे अट्रैक्ट नहीं हो रहा हो, मतलब तुम्हारा वेस्ट, तुम्हारा बॉडी फिगर बहुत ही ऑर्डनरी है करके, तुमको मेरे साथ वर्कआउट करना चाहिए, तुम्हें एक अपना स्ट्रॉन्ग बॉडी बनाना चाहिए और जब स्ट्रॉन्ग बॉडी होगा तभी तुम्हारा बॉयफ्रेंड भी बहुत ज़्यादा तुमसे खुश होगा और तुम्हारे से उसकी आंखें नहीं हटेंगी। तो ये बोलता है ठीक है। और तभी रैनन बोलता है कि यदि तुम्हारा बॉडी जिम में बनाओगे तो हो सकता है तुम्हारा जो बॉयफ्रेंड है उस वो अपने आप पे काबू ना रख सके और फिर वो तुम्हारे साथ वही सब चीज़ें बार बार करेगा करके। और तुमको हमेशा शाय बिहेव करना चाहिए और तुमको हमेशा उसको अपने करीब भी नहीं आ देने देना चाहिए करके। मतलब जो रैन रैन है वो सब उल्टी सीधी चीज़ें ही को सिखा रहा है। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि Rourou जो है बोलता है कि अरे वाह मैं तो अब उड़ने लग रहा हूँ। और तभी CEO देखता है और बोलता है ये तो ये बोलता है क्या है ज़रा बोलो जो भी है मन में मत मत रखो करके। और यदि यदि तुम्हें सच में कोई प्रॉब्लम है उस एरिया में तो हम लोग किसी स्पेशलिस्ट के पास जाएंगे और मैं तुम्हारे ऊपर गिव अप नहीं करूँगा। मतलब ये सोच रहा है कि CEO ने जो उसके साथ लास्ट नाइट को इंटीमेट सीन नहीं किए थे वो इसलिए नहीं किए थे क्योंकि उसके अंदर मतलब कुछ प्रॉब्लम है, उसके उस पार्ट में कुछ प्रॉब्लम है। तो CEO बोलता है कि मुझे ऐसा लगता है कि बच्चे बहुत ही क्यूट होते हैं, तो ऐसा मतलब यदि हमारे पास भी कोई दूसरा बच्चा हो तो। और तभी CEO पूछता है क्या तुमको कोई प्रॉब्लम होगी? और तभी वहाँ पर दिखाते हैं कि Rourou के पीछे से आवाज़ आ रही होती है कि मेरे पास मैजिक है करके, टेक दिस, ये ले लो वो ले लो। Rourou अपने मतलब खेल में बहुत बिजी हो रहा होता है और तभी Rourou को देखते देख के ही बोलता है हाँ बच्चे बहुत ही क्यूट हो हैं और हमारे पास तो ऑलरेडी Rourou Rourou है और मुझे ऐसा लगता है कि Rourou जो है वो बहुत ही बेस्ट किड है और इस Rourou से अच्छा बच्चा कोई नहीं हो सकता है। और तभी CEO पूछता है तो फिर बिग हेड के बारे में तुमने क्या सोचा है? और तो ये बोलता है हाँ बिग हेड भी एक अच्छा बच्चा है, मैं उसे पसंद करता हूँ। तो CEO बोलता है फिर यदि मान लो आई I mean mean, कि यदि हमारे पास एक दूसरा बच्चा हो तो क्या होगा करके, और, और यदि वो बच्चा बिग हेड हो तो। तो ये बोलने लगता है तुम कितनी वियर्ड बातें कर रहे हो, आ, तुम बच्चों के बारे में क्यों बातें कर रहे हो? क्या तुमने मेरे पे कोई चीटिंग किया है? क्या तुमने किसी और का बच्चा चुरा लिया है? या तुमने किसी और के साथ कोई बच्चा पैदा किया है? तो CEO फट से बोलने लगता है अरे अरे ऐसी बातें मत करो, मैं कभी भी तुम्हारे पे चीट नहीं कर सकता और कभी तुम्हें धोखा नहीं दे सकता। और तभी बोलता है लेकिन मैं फिर भी सोच रहा था कि यदि बिग हेड तुम्हारा बच्चा मतलब हो तो। इससे पहले वो कंप्लीट करे और बोले कि क्या तुम उसको एक्सेप्ट करोगे, उतनी देर में ये जा चुका होता है, ये कहीं भाग रहा होता है। अब तभी CEO सोचता है कि ये जो बात है वो काफ़ी दिन से मेरे मन के अंदर खटी खटक रही है और जब मैंने फाइनली सोचा कि मैं उसे बिग हेड की आइडेंटिटी के बारे में बताऊंगा, उसने मेरी एक भी बात को नहीं सुना। तो अब मुझे क्या करना चाहिए, मैं कैसे इस मैटर के साथ डील करूं? और आंट युआन जो है वो बिग हेड को ऐसे ईज़िली मेरे को नहीं देंगी और मुझे ये भी नहीं पता है कि यदि दे भी देंगी तो ये कैसे रिएक्ट करेगा, क्योंकि और ये जो चीज़ है मुझे फट से फट सॉल्व कर लेनी चाहिए इससे पहले कि कॉम्प्लिकेटेड हो जाए। अब यहाँ पर CEO को तो पता है कि बिग हेड जो है हमारे यी का बेबी है, लेकिन यी को अभी भी नहीं पता है कि बिग हेड उसी का बेबी है। तो CEO को समझ में नहीं आ रहा है कि वो ये बात कैसे बताए। अब दिखाते हैं मिस्टर ही का घर। मिस्टर ही बोलते हैं कि तुम क्या कहने की कोशिश कर रहे हो और मैं तुम्हारी ना बातों पे ज़्यादा टाइम अपना वेस्ट नहीं करूँगा करके। और तभी CEO वहाँ बैठता है और बताता है कि मैं यी के बच्चे के बारे में बात करना चाहता हूँ करके और मैं आप लोगों का ओपिनियन पूछना चाहता हूँ। तो मिस्टर ही को भी एक्चुअली क्लूलेस हैं, तो वो एकदम से गुस्से में होते हैं और बोलते हैं मुझे पता है कि Rourou जो है तो तुम्हारा बच्चा है, तो क्या प्रॉब्लम है इसमें, और मैं उसको तुम्हारे पास से कभी भी ले जा ले जा सकता हूँ, तुम्हारी फैमिली जो है वैसे भी बहुत शेमलेस है। और तभी उस आ, मिस्टर ही का बेटा बोलता है कि डैड एक मिनट उसकी बात तो सुन लो। आ, आ, यदि ये बात सिर्फ Rourou के ही बारे में होती तो वो शायद यहाँ पर ऐसे नहीं आता। तो मुझे लगता है ये कोई सिंपल मैटर नहीं है। और तभी CEO बोलता है हाँ आपका बेटा सही कह रहा है। और जो सिचुएशन वो उस सिचुएशन वो इस तरह की है कि कुछ साल पहले एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी हमारे बीच में। अब ना मिस्टर ही ध्यान से सुन रहे होते हैं और उनका बेटा भी सुन रहा होता है। और CEO बताता है कि मैंने यी का जो एग था उसको प्रिजर्व करवाया था, लेकिन उसके बाद ना वो एग जो था हॉस्पिटल से चोरी हो गया। तो ये बात सुन के मिस्टर ही और उनके बेटे की आंखें चौड़ी हो जाती हैं। CEO बताता है कि मेरी जो आंट हैं उन्होंने चोरी किया और ये जो बच्चा बॉर्न हुआ है ये बिग हेड जो है वो यी का बच्चा है। आ, लेकिन ये बात मुझे अभी अभी पता चली है। अब ये दोनों लोग ना चौंक जाते हैं और सोचते हैं कि यानी कि ये बच्चा जो है वो यी का बेबी है। और CEO बोलता है इतना ही मुझे अभी तक पता है। अब मिस्टर ही तो वैसे भी बहुत गर्म मिजाज के हैं, तो वो अपना हाथ टेबल पे मारते हैं और बोलते हैं कि ये क्या नई प्रॉब्लम खड़ी करके रखी हुई है करके। अब क्या होता है, मिस्टर ही को बहुत ही गुस्सा आता है और बोलते हैं कि ये क्या है, मुझे पहले से ही पता था आ, और मुझे पता था कि मैं कभी भी हुरी हेन फैंग से लूज़ नहीं कर सकता और मेरे पास हमारे फैमिली में एक और एक बच्चा है। मतलब ये जो मिस्टर ही हैं एकदम बच्चे जैसे हैं, इनको बड़ी खुशी हो रही है कि इनके पास एक और एक ग्रेट ग्रैंड सन है और जो CEO के दादा हैं उनके पास तो एक ही है, लेकिन इसके पास दो दो है। तो बेसिकली ये शो ऑफ कर रहे हैं और बड़े खुश हो रहे होते हैं कि हमारे पास दो बेबीज़ हैं, टू बेबीज़। और CEO के दादा के पास तो सिर्फ एक ही बच्चा है और अब वो मुझे शो ऑफ नहीं कर सकता। और दिखाते हैं कि कैसे ये दो ओल्ड पीपल बच्चों की तरह लड़ रहे होते हैं और बोलते हैं क्या तुमको मुझसे जेलस है क्या। और मिस्टर ही एकदम से जोश में आ जाते हैं और बोलते हैं चलो चलो हम अपने बच्चे को वापस लेके आते हैं। तो CEO बोलता है मिस्टर ही ऑल दो ये जो है मेरे प्राइवेट इन्वेस्टिगेशन से मुझे कुछ एविडेंस मिले हैं और मेरी जो आंटी है वो जहाँ तक है क्लीन आउट नहीं हो पाएगी, मतलब क्लीन कम नहीं आएगी और वो बिग हेड को हमें देने के लिए तैयार नहीं होगी। तो हमें तो मिस्टर ही बोलते हैं तो फिर हमें हमें किसी भी तरह उसको वापस लाना पड़ेगा, चाहे फोर्स क्यों ना लगानी पड़े। क्या मैं सही बोल रहा हूँ? तभी वो बोलते हैं कि ये लेकिन ये कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, मेरे पास बहुत सारे फ्रेंड्स और कनेक्शंस भी है और यदि मैं अपनी एक फिंगर उठाऊँगा तो आ, मेरे एक कमांड पे पूरी आर्मी आ जाएगी।
थ्री डेज़, तीन दिन का टाइम देते हैं। और बोलते हैं कि हम तीन दिन में बच्चे को वापस लेके आएंगे। तो जो उनका बेटा होता है वो बोलता है कि डैड, जो तभी मिस्टर ही उसको रोकते हैं और बोलते हैं कि फैंग फैंग के जो दादा हैं उनके पास इतना गट्स नहीं है कि वो फाइट में इन्वॉल्व हो, और तुम्हारी जो यंगेस्ट आंट है वो भी बहुत टफ नहीं है करके, और क्या तुम्हें मेरी कैपेबिलिटीज़ पे डाउट है कि वो बेबी जो है हमसे बिलोंग करता है, और मेरे को पूरा राइट है कि मैं अपने बिग हेड को अपने पास लेके आऊँ और कोई भी मुझे रोक नहीं सकता है। हमारे जो दादाजी हैं ना, एक्चुअली बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं और CEO ना बेचारा नीचे से बोल रहा होता है मिस्टर ही काम डाउन करके, और बोलता है कि यदि आप इस रास्ते से जाएंगे तो हो सकता है कि हम इस रास्ते में फ़ेल हो जाएं। मतलब जैसे वो फोर्सफुली लेना चाह रहे हैं, यदि हम फोर्सफुली लेंगे तो शायद हम फेल भी हो जाएं और कोई यदि पिक्चर भी ले ले सकता है हमारी इस तरीके से, और वो टीवी पे भी आ सकती है और फिर आप इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में फ़ेमस हो जाएंगे कि देखो न्यूज़ का हेडलाइंस ऐसा आएगा और आपने इलीगल एक्टिविटी की है कि फोर्स से किसी को ले लिया है तो आप जेल भी जा सकते हो। तो मिस्टर ही का लड़का बोलता है, यानी लिंगवाई के फादर बोलते हैं कि हाँ जिन याओ जो है वो सही कह रहा है, आपको ऐसे कोई भी चीज़ जो है एकदम से नहीं करनी चाहिए, हमें फैमिली का रेपुटेशन भी सोचना चाहिए और लोग हमें देख रहे हैं। और तभी जो दादाजी होते हैं वो बोलते हैं अरे मेरा जो रेपुटेशन है उसका कुछ लेना देना नहीं है मेरे ग्रैंडसन के आगे, और डोंट बी कावर्ड, यानी तुम ऐसे कावरता वाले काम मत करो। और तभी CEO बोलता है कि लेकिन यी और जो लिंग वाई है दोनों ही पब्लिक पब्लिक फिगर है और यी का तो कैरियर अभी ही स्टार्ट हुआ है और जो लिंग वाई है वो बहुत ही बड़ी स्टार है इंडस्ट्री की और दोनों ही स्पॉटलाइट में रहते हैं और यदि हम इस तरीके की कुछ भी काम करेंगे तो इसका असर उन पे भी पड़ेगा, तो आपको ये सब करने से पहले दो बार सोचना चाहिए। तो उनका बेटा बोलता है कि हाँ जिनियाओ सही बोल रहा है, आपको रिलैक्स करना चाहिए डैड, हम हम जानते हैं कि आपको आपका ग्रेट ग्रैंड किड चाहिए, लेकिन फिर भी हमें सोच समझ के काम करना चाहिए। तो जिनियाओ बोलता है कि मेरे पास एक आइडिया है। तो मिस्टर ही बोलते हैं अरे अभी तक क्यों नहीं बोला, जल्दी से बोलो। और CEO बोलता है कि हम ये सारी चीज़ों को दूसरे तरीके से सॉर्टेड का सॉर्टेड आउट करेंगे, मैं पहले हमको प्रूफ चाहिए। मेरे पास कुछ फ्रेंड्स हैं जो फेक आइडेंटिटी और फेक डॉक्यूमेंट्स बना के उनके यहाँ जा सकते हैं और फिर आप बाद में इस सिचुएशन के अंदर स्टेप इन कर देना और जिससे कि वो लोग फिर फोर्स हो जाएंगे। तो इनका बेटा सोचता है कि हाँ ये जो आइडिया है ये अच्छा लग रहा है और ये थोड़ा सा ट्रिकी होगा, बट इस तरह के इस तरीके से काम करेंगे तो हम बहुत सारी चीज़ों से बच जाएंगे। और तभी मिस्टर ही बोलते हैं ठीक है, मैं एडमिट करता हूँ कि तुम्हारा आइडिया अच्छा है और मैं तुम्हें थ्री मंथ्स देता हूँ। फिर थ्री मंथ्स के बाद ना एकदम से उनको लगता है कि थ्री मंथ्स तो बहुत ज़्यादा दे रहा हूँ, तो वो बोलते हैं नहीं तीन महीने नहीं, एक ही महीने के अंदर। और तभी CEO वो और उनका बेटा बोलते हैं लेकिन ये इतना टाइम बहुत कम है। लेकिन मिस्टर ही कहाँ मानने वाले, उन्हें तो अपने दूसरे ग्रैंडसन की खुशी में बोलते हैं मुझे कोई परवाह नहीं है, मुझे कोई परवाह नहीं है, तुम कैसे भी इसको एक महीने में करो, यदि तुम एक महीने के अंदर मेरे ग्रेट ग्रैंडसन को नहीं लेके आ पाए तो मैं खुद ही जाके कुछ ना कुछ कर लूँगा। बेचारे CEO और उनका बेटा अपने ग्रैंडफादर का ऐसा एटीट्यूड देख के बेचारे कंफ्यूज हो जाते हैं। अब क्या होता है, CEO और Rourou जो है एक जगह पे बैठे होते हैं और बिग हेड जो है वो खेल रहा होता है और ये सब फिर से ड्रीम में पहुंच गए होते हैं। और CEO सोचता है कि यदि सब कुछ सही तरीके से चला तो हम बिग हेड को है जल्दी ही घर ले आएंगे, बट इससे पहले मुझे बिग हेड और यी के बीच में बॉन्डिंग अच्छी करनी होगी। और इस तरीके से यी भी फिर बिग हेड को अपने मन से दिल से अपना लेगा। अब Rourou इधर उधर देखता है और बोलता है यी वहाँ पर है, और वो फट से अपने बादलों पे जाता है और यी की तरफ जाता है और यी को बोलता है उठो उठो। यी यी Rourou को देख के स्माइल देता है और बोलता है कि तुम वाकई में यहाँ आ गए। और तभी CEO पूछता है क्या तुमने पी रखी है, और तभी यी बताता है हाँ मैंने आज दो, दो ग्लास पिया था करके, और हम लोग हमारे सेलिब्रेशन पार्टी को सेलिब्रेट कर रहे थे और मैं कल घर आ जाऊंगा सुबह सुबह करके। तो CEO बोलता है ठीक है कल मैं तुम्हें पिक करने आऊँगा। अब ये लोग सब अपने अपने सपने में बैठ के देख रहे होते हैं और CEO अपने मन में सोच रहा होता है कि मुझे कोई तो तरीका निकालना पड़ेगा जिससे कि बिग हेड और यी क्लोज हों। तो तो CEO पूछता है कि तुम क्या बता सकते हो कि बच्चे किस एज में बात करना सीखते हैं करके, और अब तो बिग हेड भी थोड़ा बड़ा हो गया है, तो क्या तुम उसे कुछ वर्ड सिखा सकते हो। तो ये थोड़ा समय सोच में पड़ता है और याद करता है कि Rourou ने मुझे ये बोलना चालू किया था जब वो आठ या नौ महीने का था, और मुझे ऐसा लगता है कि बिग हेड के लिए ये थोड़ा जल्दी हो जाएगा बात करना। तो CEO बोलता है क्यों ना हम ट्राई करें, क्या पता हमें बिग हेड कोई सरप्राइज़ दे। तो ये बोलता है क्या तुम्हें ऐसा लगता है? तो ये बिग हेड की तरफ देखता है और बोलता है बिग हेड क्या तुम बात करना सीखना चाहते हो? तो बिग हेड भी घुर घुर करके आवाज़ निकलता है और फिर ये बोलता है ठीक है मेरी तरफ देखो। ये ये बोलता है डाडा।
तो हमारा बिग हेड फिर भी नहीं समझ पाता है। ये फिर से बोलता है दादा, तो हमारा बिग हेड फिर नहीं समझ पाता है। और Rourou ये देख रहा होता है और बोलता है ये कितना सीली है, इट्स यी, यी बोलना है तुमको। लेकिन दोनों वहाँ पर डाडा सिखा रहे होते हैं और Rourou उसको यी बोलना सिखा रहा होता है। अब इन दोनों की डाडा और यी के बीच में बेचारा छोटा बिग हेड कंफ्यूज हो जाता है और फिर उसके बाद उसकी आंखें वाँखें सब गोल गोल हो जाती हैं। और CEO ये देखता है कि ये लोग कैसे बच्चों जैसी हरकतें कर रहे हैं, कभी डाडा बोलते हैं कभी यी बोलते हैं। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि ये जो CEO की छोटी आंटी है और उसके हस्बैंड बिस्तर में बैठ के कुछ पढ़ रहे हैं और जो इनका जो छोटा बच्चा है बिग हेड, उसके माथे पे थोड़ा लाइंस आ रहे हैं क्योंकि ये भी सपने में उन लोगों से मिलता है ना, और सपने में तो कितना प्रेशर हो रहा है इसको यी और डाडा सिखाने के उसके ऊपर से। और तभी छोटी आंटी बोलती है कि मुझे ऐसा लगता है कि जो बिग हेड है वो शायद सोते हुए कुछ बात कर रहा है। और तभी उसका हस्बैंड बोलता है कि हो सकता है तुमने गलत सुना हो, ये तो अभी बहुत छोटा है, ये कैसे बात कर सकता है। अब दिन हो जाता है और तभी दिखाते हैं कि यहाँ पर आ, वो बोल रहे हैं कि तुमसे कोई मिस्टेक हुई है करके, और ये कोई और आदमी नहीं है, ये हमारी छोटी आंटी के हस्बैंड है। और वो बोलते हैं कि हमने जो है कल्टीवे एम्ब्रॉय कल्टीवेशन सर्विस के लिए कंपनी में अप्लाई किया था और हमें तुम लोगों ने बताया कि उस एम्ब्रॉय में प्रॉब्लम थी, इसलिए उस, उसको आपने डिस्पोज कर दिया। और जब हमें वाकई में ये बच्चा मिला है और इसका तो तुम यहाँ पर आके बोल रहे हो कि ये हमारा बच्चा नहीं है और इसका नंबर कुछ nine three zero zero seven वगैरह कुछ है। और ये कुछ थोड़ा वियर्ड सी बात है और मेरे पास रीज़न है कि ये एक सीरियस एक्सीडेंट है ऐसा भरोसा करने के लिए। और जो हमारा बच्चा है वो किसी और की फैमिली का बच्चा है, ये आप कहना चाहते हो करके। तो ये जो लोग हॉस्पिटल से आए हैं वो लोग बोलने लगते हैं कि सर आप हमें माफ़ कर दीजिए और आप हमें माफ़ कर दीजिए, ये हमारे एक क्लाइंट का है और वो हम ये जो है बहुत इम्पोर्टेंट पर्सन है हमारा और हमने जो है आपको गलत बेबी दे दिया है, तो ये हमारी भी एक मिस्टेक है और और हम मुझे लगता है कि आप लोग डिनाई करना चाहोगे, इसलिए मैं यहाँ कॉपीज़ लेके आया हूँ, आप देख लीजिए इन कॉपीज़ में क्या-क्या लिखा है और इन्हें आप केयरफुली रीड कर लीजिएगा करके, और हम आपको रीज़नेबल एक्सप्लेनेशन देंगे। और ये आदमी बोलता है कि हमें हमारा बच्चा वापस चाहिए और क्या कहते हैं, हम आपको एक महीने का टाइम दे रहे हैं करके। यदि आप एक महीने के अंदर हमें हमारा बच्चा वापस नहीं देंगे तो हमें लीगली आपको फोर्स करना पड़ेगा और बच्चे को हमें अपनी कस्टडी में लेना पड़ेगा और क्योंकि यह हमारी फैमिली का ब्लड रिलेटेड है। अब ये कोई और आदमी नहीं है, ये बेसिकली हमारे CEO का असिस्टेंट है जो यहाँ पर डॉक्टर्स के साथ आया है और बोल रहा है कि बिग हेड इसका बच्चा है।
अब क्या होता है कि जो मिस्टर ही के बेटे हैं वो बड़े कप में चाय पीते हैं और सोचते हैं कि मैंने सब कन्विंस कर दिया है और मेरा एक्टिंग भी जो है बहुत परफेक्ट है और बहुत नेचुरल है करके। अब दिखाते हैं जो इनका हॉस्पिटल से जो बंदा आया होता है वो बोलता है कि मिस्टर ही अब शायद आपको घर जाना चाहिए, हम लोगों ने डॉक्यूमेंट्स चेक कर लिए हैं और मैं इसकी जो है इस सब की देखभाल ठीक से करूँगा करके। और मिस्टर ही बोलते हैं कि ठीक है जल्दी करो, तो दूसरी आवाज़ आती है कि ठीक है सर। तो मिस्टर ही अपने मन में सोचते हैं कि जिनयाओ का जो आइडिया था वो काफ़ी रिलायबल था करके और उसने सारी चीज़ें ठीक से प्रिपेयर की है और मुझे किसी भी चीज़ की वरी करने की ज़रूरत नहीं है और मेरा एक्टिंग भी बहुत अच्छा है और मैं जो हूँ मिडिल एज्ड एक्टर हूँ। पहले तो ये प्रोड्यूसर था, अब प्रोड्यूसर गिरी छोड़ के ये अब यहाँ पर एक्टिंग कर रहा है, तो ये सोच रहा है कि ये यहाँ पर अच्छा एक्टर है करके। और तब ये अपने मन में सोचता है कि अब मुझे पता चला कि मैं कभी भी प्रोड्यूसर बनने के लायक नहीं था, क्योंकि मैं तो एक्टर बनने के लायक था। और ये ये सोच के बड़ा खुश हो रहा होता है और बहुत अपने आप को कॉन्फिडेंट फील करता है। अब क्या होता है कि दूसरा आदमी आता है और बोलता है कि सर हमने DNA टेस्ट कर लिया है करके, और जो आपने हेयर सैंपल दिया था उससे हमने टेस्ट किया है और जो सैंपल का रिपोर्ट आया है वो इस इस नंबर का आया है। और तभी दूसरा आदमी पूछता है कि भाई क्या रिज़ल्ट था। तभी ये बताता है कि जो DNA टेस्ट था वो कंफर्म हो गया है। अब इस आदमी को बहुत ही बड़ा धक्का लगता है और तभी हमारे मिस्टर ही अपने मन में सोचते हैं कि जब तक ये इन्फॉर्मेशन को देख देखेगा और तब तक मैं हमारे लॉयर को इसके पास भेज दूँगा और लॉयर का लेटर उसको देता है। और तभी ये आदमी सोचता है कि ठीक है, हमें ये मैटर को किसी तरह सेटल करना पड़ेगा, नहीं तो मेरा नौकरी वगैरह जो है वो ख़तरे में है। और या तो सारे क्लाइंट मेरे जितने भी होते हैं बहुत रिच और पावरफुल होते हैं और उनको मैं बिल्कुल भी ऑफेंड नहीं कर सकता हूँ। और अब उसको दिखाते कि उसका विग भी उड़ गया, उसका मनी भी जा रहा है करके। और तभी बताते हैं कि ये कंफर्म हो गया है कि ये इनके हॉस्पिटल के द्वारा मिस्टेक हुई थी और अब इन्हें जो है लीगल एक्शन लेना पड़ेगा। और इसके अलावा ये जो न्यूज़ है इसको हर जगह पे हम फैला भी देंगे।
तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि मैं देख सकता हूँ कि तुम्हें चिंता हो रही है, और बोलते हैं कि रिलैक्स, मैं जो हूँ ना बहुत काइंड हार्टेड मैन हूँ करके, और मैं तुम्हें एक चांस देता हूँ इन सब चीज़ों को फिक्स करने के लिए। और जो बेबी है वो तो बहुत ही छोटा है, उसे तो वैसे भी कुछ याद नहीं होगा, तो तुमको ना उन जिस फैमिली को तुमने वो बच्चा भेज दिया है उनको जाकर कन्विंस करो कि वो हमारा बच्चा जो है हमको रिटर्न करें और मैं कोई भी चार्जेस फिर तुम पे अप्लाई नहीं करूँगा। और हम जो है उसको जो इंक्यूबेटर में रखा था उसका फ़ीस देंगे और उसके अलावा हम कुछ भी नहीं देंगे। तो ये जो उनके हॉस्पिटल से जिन लोगों ने ये गलती की थी वो लोग को एकदम पसीना आने लगता है। और तभी उनका जो साइड में दूसरा आदमी होता है वो बोलता है मिस्टर ली, फॉरेन कंपनी ने भी कंफर्मेशन दे दिया है करके, और जो रिकॉर्ड्स थे उसके हिसाब से ये जो है ये का ही फर्टिलाइज एग था और आ, हमारे पास उनके जेनेटिक के भी इंफॉर्मेशन है और जो मिस्टर ही हैं उनका DNA टेस्ट बराबर मैच हो रहा है इससे। तो जो बायोलॉजिकल फादर है वो बेसिकली ये ये है करके। तो मिस्टर ही बोलते हैं तुम्हारे पास एक महीना है और तुम्हें इस सिचुएशन को एक महीने के अंदर हैंडल करना है, नहीं तो मेरे लॉयर से तुम बात करना, और मैं मैं तुमको तीन महीने दे सकता था, पर मेरे जो डैड हैं वो बहुत ही इम्पेशेंट है और वो बेबी को किसी भी तरह अपने पास वापस लेके आ जाएंगे करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि कैसे हमारा बिग हेड जो है बोलना सीख रहा है, यी डाडा सीख रहा है। अब क्या होता है, वो मुंह से आवाज़ निकालता है यी, और तभी दूसरी तरफ देखते हैं कि हमारी जो जिन याओ की छोटी आंटी है वो बैठी हुई है और अपने हस्बैंड से बोलती है कि तुमने सुना कुछ? तो वो लोग बोलते हैं हाँ हमने सुना। और बच्चा जो है यी और डाडा बोलना सीख चुका होता है। और जो आंटी है बड़ी खुश होती है और बोलती है कि देखो ये वाकई में बात कर रहा है और ये जो है शायद डैडी कहने की कोशिश कर रहा है। और वो कोशिश करती है कि बच्चे को मॉमी बोलना सिखाए, लेकिन बच्चा जो है मॉमी नहीं बोलता, उसकी जगह यी बोलता है। और तो जो इसकी मदर है वो बोलती है मॉमी बोलो, से मॉम, लेकिन बच्चा सिर्फ एक ही शब्द अभी तक सीख पाया है जो कि है यी। अब उतने में उनके यहाँ की बेल बजती है डिंग डोंग करके, और ये जिन जिस हॉस्पिटल से गलती हुई थी वो लोग आते हैं और बोलते हैं कि हेलो मिसेस फैंग, तो मेरा नाम जो है वो हुआ ली है और मैं फर्टिलिटी इंस्टीट्यूशन से आया हूँ, मुझे आपसे अपॉलोजी करनी है कि हमसे यहाँ पर एक मिस्टेक हो गई है। और तभी ये जो मदर है बच्चे की वो बोलती है कि अभी तो लेकिन बेबी के फ़िज़िकल एग्ज़ाम का टाइम आया नहीं है और यदि वो टाइम आ भी जाएगा तो आप लोगों को इतनी दूर आने की क्या ज़रूरत थी। तो ये लोग समझाते हैं कि हाँ हमें माफ़ कर दीजिए, हम आपसे सिंसियरली अपॉलोजी करते हैं, लेकिन ये जो है गलती हमारे यहाँ से हुई है और हम लोग इस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं और हम बहुत ही ग्रेटफुल होंगे यदि आप हमारी बातों को समझोगे तो। तो ये हस्बैंड वाइफ के सिर पे क्वेश्चन मार्क बन के आता है और ये सोचते हैं कि ये लोग क्या बात कर रहे हैं। तभी जिन याओ की छोटी आंटी बोलती है कि मुझे कुछ समझ में नहीं आया, आप लोग क्या बात कर रहे हो और तुम ये क्यों कह रहे हो कि बिग हेड जो है वो हमारा बच्चा नहीं है करके। और तभी ये जो फर्टिलिटी सेंटर से लोग आए हैं वो बोलते हैं कि हमने ना हमारा डेटा चेक किया और डॉक्यूमेंट भी चेक किए और ये जो बच्चा है वो किसी और से बिलोंग करता है और ये तो हमारा फॉल्ट है। तो ना आंटी बहुत ही गुस्सा हो जाती है और बोलती है किसी और का तो कौन हो सकता है, क्या जिन याओ ने नोटिस कर लिया क्या कि मैंने उसका फर्टिलाइज्ड एग चुराया था करके, बट ये तो पॉसिबल ही नहीं है, मैंने सारे जितने भी प्रूफ थे सब मिटा दिए थे। तो ये आदमी बोलता है जो सेंटर से आया है कि हम जो हैं परेशान हैं, हम इसको ना क्लाइंट का डिटेल डिस्क्लोज़ नहीं कर सकते हैं, तो आप हमें समझिए ज़रा। तो ये आंटी बोलती है कि तो फिर मेरे बच्चे का क्या हुआ करके। तो ये सेंटर वाले बोलते हैं कि हम एज्यूम करते हैं कि आपका जो सैंपल है उसे डिस्पोज कर दिया गया क्योंकि वो ठीक सैंपल नहीं था। और तभी आंटी को गुस्सा आता है और, और वो बोलती है क्या कहा तुमने। आ, आ, तो ये सेंटर वाले बोलते हैं कि हम आपसे अपोलॉजी करते हैं। तभी इसका हस्बैंड बोलता है कि हनी तुम रिलैक्स हो जाओ। और इसकी वाइफ बोलती है कि तो आपका कहना ये है कि आ, कि मुझे ये बच्चा उस क्लाइंट को देना पड़ेगा, तो ऐसा तो होने नहीं वाला है और मैंने अपने बच्चे को पूरे एंटायर फैमिली में मिलवा दिया है और उसका नाम भी मैंने अपने फैमिली की रजिस्ट्री में कर दिया है और अब तुम कह रहे हो कि मैं तुम्हें बच्चा दे दूं, तो ये ऐसा हो नहीं सकता है। और तभी ये आदमी बोलता है कि हम लोग ना जितना भी आपने फाइनेंशियल खर्चा किया है हम उसकी ज़िम्मेदारी लेंगे और बच्चे को तो लीगली वापस जाना ही पड़ेगा। तो आंटी पूछती है कि उन लोगों को कितना पैसा चाहिए और अपने मन में सोचती है कि ये बच्चा मेरा नहीं है और तो इसका कोई भी रियल फादर उससे मुझे क्या लेना देना, और लेकिन इसका जो है रजिस्ट्री मेरे यहाँ पर हो चुका है लेकिन उसको कोई मेरे यहाँ से ले नहीं सकता। और तभी ये आदमी को याद आता है कि कैसे मिस्टर ही ने उसको बोला था कि पैसे से कोई लेना देना नहीं है और हमारी जो फैमिली है वो खुद ही पैसे वाली बहुत है और क्या मुझे पैसों की ज़रूरत है और मैं अपना बच्चा किसी को भी नहीं बेचूँगा और यहाँ पर सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है कि मुझे मेरा बच्चा वापस चाहिए और मैं उनकी किसी भी कंडीशन के साथ एग्री नहीं करूँगा, मुझे सिर्फ मेरा बच्चा वापस चाहिए। और तभी आंटी बोलती है कि यदि मैं रेफ्यूज़ कर दूँ उनको ये बच्चा देने के लिए तो तो ये लोग बोलते हैं कि यदि आप ऐसा करोगे तो हम आपसे बहुत ही ज़्यादा माफ़ी मांगते हैं, लेकिन फिर वो बाय फोर्स ये बच्चा ले लेंगे। और।
वो आपके खिलाफ लॉ सूट भी फाइल करेंगे। तो आंटी बहुत सोच में पड़ जाती है कि अब वो क्या करे करके। अब दिखाते हैं मिस्टर ही का घर, जहाँ पर मिसेस ही, Rourou, यी सब बैठे होते हैं और उसके खिलौने भी होते हैं। तो मिसेस ही बोलती है कि Rourou इधर देखो, थोड़े से अंगूर खा लो करके, और वो एक एक करके Rourou को अंगूर खिलाती है। और यी को बोलती है तुम इधर आओ, मैं तुम्हें स्ट्रॉबेरी खिलाती हूँ। और यी को वो बहुत प्यार से स्ट्रॉबेरी खिलाती है। और वो बहुत खुश हो रही होती है कि इनके बच्चे कितने अच्छे हैं। और बोलती है कि और खाओ और खाओ। और यी और Rourou एकदम खाना तो तुम आप लोग जानते ही हैं कि इन लोगों को कितना पसंद है, तो ये सब कुछ खाते हैं रहते हैं। और इनकी जो मिसेस ही हैं वो बोलती है तुम लोग इसको अपना ही घर समझो। अब जिनयाओ भी यहाँ बैठा होता है और दिखाते हैं कि मिस्टर ही जो है वो उसके पास जाते हैं और पीछे से दिखाते हैं कि उनका बेटा भी देख रहा है और वो बोलता है कि मुझे कुछ बात करनी है करके। तो मिस्टर ही अपने बेटे की तरफ देखते हैं और बोलते हैं कि ये Rourou तुम लोग ग्रैंड मदर के साथ खेलो, मुझे ना कुछ काम के साथ डील करना है तो मुझे जाना पड़ेगा। हाँ, और तो ये और Rourou का तो मुंह फ्रूट्स से भरा होता है तो वो सिर्फ इनको देखते हैं। और तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि जिनियाओ एक काम करो, तुम मेरी व्हीलचेयर को पुश करो और मुझे स्टडी में लेके जाओ। तो जिनियाओ रेडी हो जाता है और तभी ये अपने मन में सोचता है कि मेरे ग्रैंडफादर ने जिनियाओ को ऐसा क्यों करने के लिए कहा, आ, और मुझे लगा था कि शायद वो तुम्हें पसंद नहीं करते होंगे करके। तो CEO बोलता है कि ठीक है तुम ज़्यादा चिंता मत करो, मुझे भी वैसे भी कुछ काम से रिलेटेड चीज़ें तुम्हारे ग्रैंडफादर के साथ डिस्कस करनी है, तो मैं थोड़ी देर में आता हूँ। और तभी ये अपने मन में सोचता है कि इतना लंबा समय बीत गया है, हमारे दादाजी ने तो कोई भी कंपनी से रिलेटेड चीज़ों को हैंडल नहीं किया इतने समय में, तो अब क्या ही बात करनी होगी। और अपने मन में सोचता है कि ये कितना बेकार एक्सक्यूज़ देके गए हैं और वो लोग क्या करना चाहते हैं, ये बहुत सोच में पड़ा होता है। और तभी दूसरी तरफ दिखाते हैं कि जो उसके दादाजी हैं, मतलब अब ये की इमेजिनेशन चल रही है, वो सोचता है कि दादाजी जिनियाओ को डांटेंगे और बोलेंगे कि इतना पैसा लो और यहाँ पर कभी मत आना और मेरे ग्रैंडसन से कभी मत मिलना। और ही ये भी सोचता है कि क्या ग्रैंडफादर जो हैं फोर्सफुली जिनियाओ को ये कहेंगे कि वो जिनियाओ मुझे छोड़ दे, और शायद ऐसा भी हो सकता है। और तभी अपने मन में सोचता है कि जिनियाओ तुम कुछ भी हो जाए मेरे दादा की बात से एग्री मत करना। मतलब दादाजी को और जिनियाओ को बेबी के बारे में बात करना है, लेकिन यी को भी ये बात नहीं पता है, तो यी सोचता है कि उन दोनों की ब्रेकअप की बात करने के लिए शायद दादाजी ने उसे स्टडी में बुलाया होगा। अब क्या होता है, मिस्टर ही का बेटा बोलता है कि एज एक्सपेक्टेड उन लोगों ने चाइल्ड को देने के लिए मना कर दिया और हमको उन्होंने पर्सन के रूप में मिलने के लिए बुलाया है।
और जो क्लिनिक के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने कॉल किया था कि हम उनकी बातों से एग्री कर ले। तो मिस्टर ही बोलते हैं क्या नेगोशिएशन करना है, वो, वो किसी भी पोजीशन में नहीं है कि हमसे वो नेगोशिएट कर कर सके। और उसको सिर्फ इतना जाके बोलो कि हमें हमारा जो ग्रेट ग्रैंडसन है वो वापस चाहिए। वो अपने आप को समझती क्या है, वो मेरे साथ बार्गेनिंग करना चाहती है करके। तो जिनयाओ बोलता है कि आ, मुझे ऐसा लगता है कि वो ये जानना चाहती है कि किस आदमी ने ये मतलब सारा ऑफ़र दिया है करके, और वो शायद अपने आप को स्ट्रॉन्ग प्रिटेंड करना चाहती है करके। और वो सोचती है कि ये कोई एक सम प्राइवेट मैटर होगा और हम जो है वेल्दी फैमिली से नहीं होंगे तो वो क्या कहते हैं फैंग फैमिली का पावर यूज़ करेगी और हमें फोर्सफुली बच्चे के ऊपर गिव अप करने के लिए कहेगी करके। और तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि वे कुछ ज़्यादा ही अपने बारे में आ, सोच रही है कि कुछ बड़ी कुछ है आ, आ, और ये आई कहाँ से है करके। तो दादाजी फिर से बोलते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि सोसाइटी ने अभी तक उसे कुछ सिखाया नहीं है, आ, उसको मुझे लेसन देना ही पड़ेगा। और तो बोलते हैं कि एक काम करो, जाओ उसका रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लो और बोलो कि हम कल मिलेंगे और हम हमारा पावर उसको दिखाएंगे। और क्या वो ऐसा सोचती है कि हाँ वो हमको ख़रीद सकती है करके, और क्या उसे लगता है कि वो हमसे ज़्यादा पावरफुल है। और तभी वो अपने मन में सोचते हैं कि मैं तो पहले एक गुंडा था और मेरी जो वाइफ है वो एक पॉलिटिकल फैमिली से है, मतलब दादाजी गुंडे थे और दादी जी जो थी वो एक पॉलिटिकल फैमिली से है, और जो मेरी डॉटर इन लॉ है वो तो बहुत ही अमीर फैमिली से है। तो मैं उसे बताऊंगा कि पावरफुल और बहुत ज़्यादा पैसे वाली फैमिली कौन है करके। तो दादाजी के दिमाग में ये सब चलता है। अब जिन याओ जो है बेचारा सुनता है कि दादाजी कैसी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। अब दूसरा दिन होता है, ऑफिस दिखाते हैं। ऑफिस में ये तीनों लोग तो बैठे ही होते हैं और साथ में वो फर्टिलिटी सेंटर का आदमी भी बैठा होता है। और तभी आंटी बोलती है कि वो लोग आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, और उन उनको क्या लगता है कि वो मुझे वेट करा सकते हैं। और तभी ये सेंटर का आदमी बोलता है कि आप एक मिनट रुकिए मिसेस फैंग, और वो यहाँ कभी भी आ सकते हैं और क्या है ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा है तो वो हो सकता है उन्हें आने में थोड़ी देर हो गई हो। तभी नॉक नॉक होता है और ये सेंटर का आदमी बोलता है कि वो लोग आ गए। तो आंटी थोड़ा सा तिरछी नज़र से देखती है और फिर उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है, क्योंकि व्हील चेयर पे जो आदमी है वो मिस्टर ही है, एक बहुत ही पावरफुल फैमिली का आदमी और उनका बेटा और साथ में उनका जो भी एक लॉयर है वो आया है। तो ये आंटी खड़ी होती है, बोलती है अंकल ही, तो अंकल ही जो है वो बोलते हैं तो तुम लोग यहाँ हो, आ, मुझे तो लगा था कि हम एक दूसरे को जानते हैं। तभी उनका बेटा बोलता है कि डैड ये जो है अंकल फैंग अंकल फैंग की यंगेस्ट डॉटर है करके। तो मिस्टर जी बोलते हैं ओ मेरे कान में जू नहीं रेंगी करके। और तभी जो फर्टिलिटी सेंटर का आदमी होता है वो सोचता है कि जब सब लोग यहाँ पर आए हैं, आ गए हैं तो सब अपनी अपनी सीट पे बैठ जाइए करके। और वो बताता है कि आ, मुझे ऐसा लगता है कि जब आप लोग एक दूसरे को जानते ही हैं तो हम स्ट्रेट पॉइंट पे बात करते हैं। तो बात ऐसी है कि हमारे क्लिनिक से एक एप्लीकेशन रिसीव हुआ था एक साल पहले और हमने आपका जो सैंपल है वो विड्रॉ किया था और हमने सब चेक किया था और रिकॉर्ड किया था, पर वहाँ पर एक मिस्टेक हो गया और हमने वहाँ पर कुछ एरर्स भी देखे थे करके। और क्लोज़र इंस्पेक्शन करने के बाद हमें पता चला कि यहाँ पर कुछ तो भी प्रॉब्लम है। और तभी ना जब ये आदमी ऐसा बोल रहा होता है तो आंटी सोचती हैं कि ये लोग क्यों हैं और ही फैमिली ही क्यों होनी थी और मैंने क्या मिस कर दिया, और वो अपना मुट्ठी बीज लेती है। और, और तभी वो उसको याद आता है कि इस जिन याओ का जो बॉयफ्रेंड है वो ही है और जो उसका बॉयफ्रेंड है वो ही फैमिली से रिलेटेड है। मतलब एक तरीके से देखा जाए तो यी की भी यी ही फैमिली से रिलेटेड है, तो यी जिन याओ से भी ज़्यादा पावरफुल है करके। और तभी आंटी सोचती है कि मुझे अभी अभी ये बात पता चली करके, यदि मुझे पहले से पता होता तो ऐसा नहीं होता, और क्या ये सब एक स्टंट है करके क्या। तो हमारे मिस्टर ही बोलते हैं कि मिसेस फैंग क्या आपके पास कोई क्वेश्चन है पूछने के लिए? तो उसका हस्बैंड बोलता है युआन युआन। तो जो मिस मिसेस फैंग है मतलब युआन है वो अपने होश में आती है। और तभी अंकल बोलते हैं, मिस्टर ही बोलते हैं कि क्या हम आपको बोर कर रहे हैं? और तभी उनका बेटा बोलता है कि मेरे फादर ने आपसे पूछा है कि क्या आपके कोई क्वेश्चन है और यदि कुछ है तो आप पूछ लीजिए, हम आपको एक्सप्लेन कर देंगे। तो मिसेस फैंग जो है ये बोलती है नहीं कोई नहीं। और तभी वो लोग बोलते हैं ठीक है तो फिर हम आप लोगों को बहुत अप्रिशिएट करते हैं कि आपने हमारे बच्चों की देखभाल इतने समय तक करी। और ये जो मैस था वो क्लिनिक के द्वारा किया गया था, तो मैं आपके ऊपर कोई चार्जेस नहीं लगाऊंगा। और बिसाइड तुम इसके अलावा तुम अभी भी यंग हो और तुम्हारे पास अभी भी टाइम है दूसरे बच्चे को पैदा करने के लिए। आ, और ये हो सकता है कि ये मेरे लिए आखिरी चांस हो किसी बच्चे को बड़ा करने के लिए, क्योंकि अब मेरी उम्र हो गई है ना, तो मेरे पास अब और कहाँ ग्रैंडसन या ग्रेट ग्रैंडसन को देखने के लिए टाइम बचेगा। तो दादाजी बोलते हैं, मतलब मिस्टर ही बोलते हैं कि मैं श्योर हूँ कि ये आपके लिए हमारे बच्चे को देखना बड़ा मुश्किल हुआ होगा, तो हम लोग जो हैं बहुत अनग्रेटफुल पीपल नहीं हैं, और हम आप लोगों को कैसे इसका रीपेमेंट करें, आप हमें प्राइस बताइए और मनी जो है वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, और मैं खुद ही आपके फादर को मिलने आऊँगा और अपना ग्रेटिट्यूड भी दिखाऊँगा कि उसकी डॉटर ने हमारे ग्रेट ग्रैंडसन की कैसे देख रेख की। तो ये आंटी को एकदम से शौक लगता है कि यदि डैड को पता चल गया कि बिग हेड जो है उनका खुद का बच्चा नहीं है और ब्लड लाइन नहीं है, तो वो हम लोगों को और बिग हेड को फैमिली से बाहर निकाल देंगे। और तभी वो सोचती है कि अंकल ही जो है वो मुझे धमका रहे हैं। तो ये बोलती है कि अंकल ही मैंने बच्चे की देख रेख बहुत लंबे समय से की है और अब वो बच्चा मुझे जानने पहचानने भी लग गया है और मैंने उसे अपने फैमिली में ऑलरेडी इंट्रोड्यूस करा दिया है, तो मैं आपको कैसे ये बच्चा दे दूँ करके, और ये इतना इजी नहीं है। तो मिस्टर ही बोलते हैं क्यों इजी नहीं है, ये बिल्कुल इजी है और इस सब में क्लिनिक ने मैसअप किया है और तुम अपनी फैमिली को जाके ट्रुथ बता दो और तुम जो हो रेफ्यूज़ करने के बारे में सोचो भी मत, मेरा जो ग्रैंडसन है तुम्हें उसे मुझे वापस ही करना पड़ेगा करके। और हम जो है रूल्ड सोसाइटी में रहते हैं और हम जो हैं लॉ को भी फॉलो करते हैं, राइट। तो तुम्हारे फादर और मैं बहुत क्लोज़ भी है और हम लोग बहुत सिविल लोग हैं करके, तो तो तुम ये नहीं चाहती होगी कि तुम ऐसी सब छोटी चीज़ों से हम लोगों को एक्सेप्ट करो, अपसेट करो करके। तो क्या तुम चाहती हो कि तुम मतलब हम तुम्हारे साथ फोर्सफुली लीगली ये बच्चा लें और तुम हमें अपसेट करना चाहती हो क्या? तो मिसेस फैंग जो होती है वो बहुत ही स्पीचलेस हो जाती है। और तभी जो क्लिनिक का आदमी होता है वो बोलता है एग्रीमेंट बन गया है, आप लोग यहाँ पर देख लो और यहाँ साइन कर दो और हमें जो है इसको जल्दी जल्दी करके नोटराइज़ कराना पड़ेगा। और फिर वो एक बार फिर से इन लोगों से माफ़ी माँगता है कि मेरी वजह से यहाँ पर बहुत प्रॉब्लम हुई है करके, और यदि आप लोगों दोनों ही तैयार हैं तो मैं इस डॉक्यूमेंट पे साइन कर दीजिए। और तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि हाँ सभी से मिस्टेक होती है। तो क्लिनिक के आदमी को बोलते हैं कि मिस्टर ली आप बहुत ही डेडिकेटेड थे और आपने हमें बहुत ज़्यादा हेल्प किया है करके, और हम लोग जो हैं बहुत रीज़नेबल लोग हैं। क्यों? तो युआन करके ऐसे पूछते हैं। तो जो हमारे मिस्टर ही का बेटा है वो वहाँ पर साइन कर देता है और मिसेस फैंग को भी बोलता है साइन करने के लिए। तो ये आंटी जो है वो भी उन पेपर पे साइन कर देती है जिस पे लिखा होता है कि बच्चे की कस्टडी अब इनके यहाँ पर जा रही है करके। अब क्या होता है, ये आंटी अपने घर चली जाती है और वहाँ जाके ना सब चीज़ों को तोड़ फोड़ने लगती है और बिग हेड भी रोने लगता है। तो इनकी जो मेड होती है वो आंटी के हस्बैंड से बोलती है कि क्या हमें मैडम को रोकना नहीं चाहिए, वो इस तरह कर रही है जिससे बेबी डर जाएगा।
और तभी हस्बैंड बोलता है कि ऐसे ही छोड़ दो, वो क्या कहते हैं, अपने आप ठीक हो जाएगी। यदि हमने उसको अपना गुस्सा नहीं निकालने दिया तो वो बीमार भी हो जाएगी। तो आंटी जो है फिर एकदम से ज़मीन पे गिर जाती है और बोलती है कि मैं उन लोगों को बिग हेड को नहीं ले जाने दूँगी। तो हस्बैंड बोलता है कि युआन तुम काम डाउन हो जाओ, और लेकिन उसकी वाइफ बोलती है कि नहीं, मैं किसी भी हालत में बिग हेड को उनको नहीं दूँगी। अंकल ही बहुत ही एरोगेंट है और उन्होंने मुझे धमकाया है और वो कैसे मेरे से बिग हेड को ले सकते हैं। तो उसका हस्बैंड बोलता है लेकिन हमने एग्रीमेंट साइन कर दिया है और हम जो है लॉयर्स भी अब हमारे को जानते हैं कि हमने एग्रीमेंट साइन किया है और उन्होंने जो है मीटिंग भी फिक्स की है और उन्होंने नोटराइजेशन भी करा दिया है और जो बिग हेड है वो अब हमारा बच्चा नहीं है। तो ये आंटी जो होती है वो मिस्टर ही को कर्स करती है और बोलती है कि ये आदमी इतना बोल रहा था, एक मिनट के लिए भी रुका नहीं और मुझे सोचने का भी टाइम नहीं मिला और ये कोई नेगोशिएशन नहीं था, उसने पहले से ही डिसाइड कर रखा था और अब मेरा दिमाग सही है, क्लियर है, तो ये सब उनका ट्रिक था, उन्होंने मुझे अपने ट्रिक में फंसा लिया। कि तभी उसका हस्बैंड बोलता है कि युआन तुम काम डाउन हो जाओ, हम कुछ नहीं कर सकते। और तभी मिसेस फैंग मतलब सोचती है कि उन ही फैमिली का पावर बहुत है, तुम्हें भी ये पता है। अब ये, ये बोलती है कि आ, मुझे बहुत ही हेल्पलेस फील हो रहा है, मैं कुछ कर नहीं सकती। हम लोग ने कितनी सारे परेशानियों को पार करके हमें बिग हेड मिला था। मैं मानती हूँ कि मैं बहुत ही पेशेंस के साथ काम नहीं कर रही थी और मुझे पहले बिग हेड पसंद भी नहीं था, पर मैंने बिग हेड को पसंद करने की कोशिश की और मैंने कोशिश की कि मैं उसे लाइक भी कर सकूँ। और जब फाइनली मैंने अपना माइंड सेटअप कर लिया कि मुझे बिग हेड को पसंद करना है, तो अब वो लोग आके बिग हेड को मेरे पास से ले जा रहे हैं। तो हस्बैंड क्या करता है ना, अपनी वाइफ को गले लगा लेता है और बोलता है कि अंकल ही एक अंकल ही ने एक बात सही कही कि हम लोग अभी भी यंग हैं, अब यदि हमें वाकई में बच्चा चाहिए तो हम फिर से ट्राई कर सकते हैं। और बिग हेड जो है वो कभी भी उसके साथ हमारा जो बॉन्ड था कभी भी स्ट्रांग नहीं हुआ। तो आंटी भी सोचने लगती है कि हाँ कभी स्ट्रांग नहीं हुआ। और तो बॉन्ड जो है बेबी के बीच में और इसके बीच में कभी भी स्ट्रांग नहीं है। और दादाजी ने भी यही कहा था कि तुम लोगों के बीच का बॉन्ड जो है स्ट्रांग नहीं है, और यदि कभी ऐसा वक्त आएगा कि कोई उसे लेने आए तो तुम लोग उसे फोर्सफुली रोकना मत, उसे जाने देना, अदरवाइज़ तुम लोगों का जो भविष्य है वो उस पर कोई ना कोई आपत्ति ज़रूर आएगी। तो आंटी बोलती है कि ग्रैंडपा को सब कुछ पता था बट उन्होंने कुछ नहीं बताया और उन्होंने बस हमें एक वार्निंग दे के छोड़ दिया था, यदि वो हमें बता देते तो कितना अच्छा होता। तो उसका हस्बैंड बोलता है कि ठीक है तुम ये सब बात सोचना छोड़ो और हमारी जो अभी प्रायोरिटी है वो ये सब सेटल करने की है। और हम बिग हेड को उनको दे देंगे और हम ये सारी चीज़ें करेंगे तो हमारी ट्रबल भी जो है कम हो जाएगी और तुम्हें अपने आप को काम डाउन करना चाहिए। और तभी हमें उनको ये भी बताना चाहिए कि यदि हम बिग हेड को देंगे तो हम बिग हेड को मिस भी करेंगे। और हम उनको ये नहीं बता सकते कि आ, हम बिग हेड को एक मतलब टूल की तरह देख रहे थे। मतलब उनका क्या पर्पस था कि उनके पास यदि एक बच्चा होगा तो उनको फैमिली में बहुत सारा पैसा वगैरह मिलेगा। तो बेसिकली उनको जो ये बच्चा चाहिए था वो फैमिली के पैसे के लिए ही चाहिए था। तो वो बोलता है कि हमारी अपनी लड़ाई है जो हमें अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ लड़नी है, तो हम किसी एक नए एनिमी को बनाने का अफोर्ड नहीं कर सकते। और तुम याद करो अंकल ही ने ये कहा है कि यदि भविष्य में कभी ज़रूरत पड़ेगी तो वो हमारी मदद भी कर सकते हैं करके, और क्या पता ये फ्यूचर में हमारे कुछ काम आ जाए। तो आंटी अपना रोना धोना बंद करती है, बोलती है ठीक है। और बिग हेड जो है आखिर में हमारे लिए इतना तो कर ही सकता है कि जब ज़रूरत पड़ेगी तो वो हमें इसका रीपेमेंट दे सके। तभी क्या होता है, ये लोग मिसेस ही के घर जाते हैं और मिसेस ही दरवाज़ा खोलती है, पूछती है कि आप लोग कौन हैं। तो ये जो CEO की छोटी आंट है वो बोलती है आपसे मिलके खुशी हुई और मेरे फादर का नाम ये ये है और मैं उनकी यंगेस्ट डॉटर हूँ और मेरा नाम यू फैंग है करके। तो मिसेस बोलती है अच्छा आपसे मिलके मुझे खुशी हुई, आप लोग अंदर आइए। और अपने मन में सोचती है कि ये औरत यहाँ पर क्यों आई है, हमारा क्या लेना देना इससे। और दादाजी तो अंदर बहुत खुश हो रहे होते हैं कि अब तो ये लोग आ ही गए। और वहाँ से अंदर से पूछते हैं कि कौन है, और तभी बोलते हैं अच्छा ऐसा लगता है मैंने इसे कहीं पहले देखा है। तभी उनका बेटा याद दिलाता है कि डैड ये जो CEO के फादर हैं वो दादाजी हैं, उनकी यंगेस्ट डॉटर है करके, आपको याद नहीं है क्या? और तभी वो बोलता है अच्छा अच्छा। और फिर दादा दादाजी की एकदम नज़र ना वो बच्चे पे जाती है बिग हेड पे, और उनकी आंखों में एक चमक आ जाती है। और वो बोलते हैं अपने बेटे को कि थोड़ा जल्दी मेरी व्हीलचेयर को पुश करो, मुझे बेबी को देखने जाना है। और वो जाते से ही अपना हाथ बढ़ाते हैं कि वो बच्चे को मुझे दो, मैं पकड़ना चाहता हूँ। तो आंटी जो है वो बच्चे को ना दादाजी की गोद में दे देती है। अब सबके मुंह में ना क्वेश्चन मार्क आ रहे होते हैं, मतलब मिसेस ही के दिमाग में कि ये क्या है क्या नहीं है। तो वो उनका बेटा बोलता है कि मैं आपको बाद में समझाता हूँ माँ। सो ये जो ग्रैंडफादर हैं वो बोलते हैं अरे वाह ये तो मेरा ग्रेट ग्रैंडसन है, ये कितना सॉफ्ट है, कितना क्यूट है, और मैं वाकई में इसे अपने गोद में उठा रहा हूँ। मेरा जो ब्लड प्रेशर है शायद बढ़ जाएगा खुशी के मारे, ये कितना क्यूट है। तो इनका बेटा उनको याद दिलाता है थोड़ी आवाज़ निकाल के कि ये ऐसे बिहेव नहीं कर सकते, अभी गेस्ट आए हुए हैं ना घर पे।
और तभी मिस्टर ही बोलते कि हाँ तुम लोग ने बहुत जल्दी यहाँ पर आ गए और डॉक्यूमेंट्स भी नोटराइज़ हो गए हैं और ये लोग काफ़ी स्मार्ट हैं। और ये अपने मन में सोचते दादाजी कि अरे ये कितनी शर्मनाक बात है कि मैं तो सोच रहा था लड़ाई होएगी और मैं अपने सारे बैंडेड भाइयों को बुलाऊंगा और यहाँ पर हम इनके साथ लड़ेंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। तो अब आंटी बोलती है कि ये मेरे लिए बहुत मुश्किल है एक्सेप्ट करना, लेकिन ट्रुथ तो यही है कि ये आप ही लोगों के घर का बच्चा है, तो हम आपको आपका बच्चा वापस लौटा रहे हैं और हमने फाइनली अंडरस्टूड कर लिया है कि बिग हेड की अपनी एक फैमिली है करके, तो हम आ, आ, आपको ये बच्चा हम लेके आए हैं देने के। तो मिस्टर ही बोलते हैं चलो ठीक है, कम से कम तुम्हें एहसास तो हुआ कि तुम्हारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी कि जिसका बच्चा है उसी को दे दो करके। और बोलते हैं कि यदि तुम्हें कभी कोई मदद पड़े तो ज़रूरत पड़े तो मुझे बोलना, तो मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा तुम्हें हेल्प करने की। तो आंटी बोलती है थैंक यू अंकल ही करके। अब बच्चे को दिखाते हैं कि बच्चा उनके यहाँ पर पहुँच चुका है और लेटा हुआ है और उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि यहाँ क्या हो रहा है। और दादाजी जो हैं वो तो बहुत ही खुश हो रहे हैं क्योंकि उनके लिए तो नाती पोतों को खिलाना सबसे बड़ी बात होती है। अब दिखाते हैं कि दादाजी तरह तरह की आवाज़ें निकालते हैं और बोलते हैं माय डियर बिग हेड, मैं तुम्हारा ग्रेट ग्रैंडफादर हूँ। और तभी बिग हेड जो है वो भी हंसता है और हंस के हाथ देता है। और तभी ना मिसेस ही को ये सब बातें उनका बेटा समझाता है। तो मिसेस ही बहुत ही गुस्से में आती है, बोलती है तुम लोग ऐसा कैसे कर सकते हो मुझे बिना बताए, और अपने बेटे की पिटाई शुरू कर देती है। और तुम लोगों ने मुझे ये बात क्यों नहीं बताई, तुम अपने पिता के जैसे हो, सारी बातें छुपाते हो। आ, और मुझे तो आइडिया ही नहीं था कि हमारे पास एक ग्रेट ग्रैंडसन और भी है। आ, और मिसेस ही बोलती है कि मुझे तुम दोनों पर बहुत ही गुस्सा आ रहा है करके। तो मिस्टर ही बोलते हैं कि तुम गुस्सा मत करो, इधर आओ और बिग हेड को देखो कितने अच्छे से स्माइल कर रहा है। और तभी मिसेस ही उसकी तरफ देखती है अपने हस्बैंड की तरफ, वो बोलती है कि अरे बूढ़े आदमी तुम तो रुको, मैं ना तुम्हारे को छोड़ूंगी नहीं, तुम जो बहुत इधर उधर सबको उल्लू बना रहे हो, लेकिन मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगी। फिर भी वो जाती है और फिर दोनों वो बच्चे को देखते हैं और बच्चा बहुत ही क्यूट दिख रहा होता है। मिसेस ही का तो दिल ही जैसे बाहर निकल पड़ता है। और तभी वो बोलती है ठीक है आज के बाद तुम मेरे से कभी कुछ नहीं छुपाना, मैं तुम्हें इस बार माफ़ कर दे रही हूँ बिग हेड के वजह से। तो मिस्टर ही ना हंसने लगते हैं और सोचते हैं वो सेफ़ है, वो उसकी वाइफ उसको डांटेगी नहीं। और तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि तुम एक काम करो, जाओ जाके सबको बताओ कि हमारे पास एक नया बेबी है और उसको हम अपने फैमिली मेम्बर से आज रात को मिलवाएंगे। तो बेटा बोलता है ओके। और तभी मिस्टर ही अपने मन में सोचते हैं कि मुझे लगा नहीं था कि हम एक महीने के अंदर अपने बच्चे को अपने घर ले आएंगे। और अपने मन में सोचता है कि वाकई में जिनयाओ का प्लान बहुत अच्छा था, तो वो अपने मन ही मन में जिनयाओ को थैंक यू भी बोलता है करके, और सोचता है कि उसने मेरा जो टेस्ट है वो भी पास कर लिया है, तो मैं उसको ई के लिए अप्रूवल दे सकता हूँ करके। अब क्या होता है कि रात हो जाती है और यी और CEO हाथ पकड़ के चलते हैं और Rourou भी गोदी में होता है। और तभी ये पूछता है कि क्या चल रहा है, हम लोग अचानक ग्रैंडपा को विज़िट क्यों करने आ रहे हैं। तो CEO बोलते हैं हम अंदर चलेंगे तो तुम्हें पता चलेगा। और तभी वो बोलता है यी को कि जाओ जाके दरवाज़ा खोलो। और जैसे ही वो दरवाज़ा खोलता है वहाँ पर बहुत सारे फटाके वटाके डेकोरेशन वगैरह होता है। यी को कुछ समझ में नहीं आता कि क्या चल रहा है। और तभी दिखाते हैं कि जो दादी जी है वो प्रैम में एक बच्चे को लेके आई है और दरवाज़ा खोलते से ही यी की नज़र बिग हेड पे पड़ती है। यी बहुत कंफ्यूज हो जाता है कि बिग हेड उनके घर में क्या कर रहा है।
अब यहाँ दिखाते हैं कि जो यी है वो कैसे आ, मतलब थोड़ा सा खोया खोया सा है, तो वो याद करता है कि उसका खुद का नाम यी है और उसको इस वक्त बहुत ही हैप्पी फील होना चाहिए और उसका जो एज है वो ट्वेंटी एट ईयर्स का है। और दिखाते हैं कि यी के हाथ में एक छोटा बच्चा भी है और Rourou भी साइड में खड़ा है, लेकिन यी जो है क्लूलेस है। और तभी क्या होता है, सब लोग आते हैं और बोलते हैं कि सब लोग इधर आओ और यी को कॉन्ग्रेचुलेट करो और सब लोग बोल उसको कॉन्ग्रेचुलेट करने लगते हैं। अब तभी जो दादाजी हैं बोलते हैं तुम तो बहुत ही थ्रिल्ड हो गए आज और मैं तुम्हारे लिए बहुत ही हैप्पी हूँ करके। और तभी मिसेस यी जो है वो, वो मिसेस यी बोलती हैं कि अपने बेटे से बोलती है कि तुमने इतनी बा, बड़ी बात मेरे से कैसे छुपाई करके, तुम्हें कुछ आइडिया भी है कि जब मुझे ये बात पता चली तो मुझे कितना शौक लगा करके। आ, और thank God जो चाइल्ड है वो वापस आ गया है और मुझे बहुत ही रिलैक्स फील हो रहा है। और ये अपने मन में सोच रहा होता है कि क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, मैंने क्या मिस कर दिया है, ये लोग सब ऐसे क्यों बिहेव कर रहे हैं। तभी दादाजी बोलते हैं कि तुम ये अब बहुत ग्रोन अप आदमी हो करके और अब तुम्हारे सिर पे रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है करके। और तभी जो इनके लिंग वाई के पापा होते हैं वो बोलते हैं कि तुम अपना जो है एकदम बेस्ट काम करना और तुमको जो है अपने बच्चों के लिए एक अच्छा एग्जाम्पल क्रिएट करना है करके। और तभी ये अपने मन में सोच रहा होता है कि मुझे कोई आइडिया नहीं ये लोग किस बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन सब लोग बाहर निकल निकल के उसको बधाई देते हैं और बोलते हैं कि कितना क्यूट बेबी है और ये बेबी बिल्कुल तुम्हारी तरी तुम्हारे जैसा ही दिख रहा है करके। और CEO भी ई को एक बार फिर से बधाई देता है। अब क्या होता है कि ये बिग हेड को देखता है और बिग हेड भी यी को देखता है और ये सोचता है कि बिग हेड कितना क्यूट है और उसका दिल जो है एकदम धक धक करने लगता है। Rourou बोलते हैं ये क्या तुम्हें मेरे चॉकलेट में से बाइट चाहिए क्या करके, और अपना चॉकलेट यी को ऑफ़र करता है। और ये जो है क्या कहता है, अपने सोचता है कि वो सबसे ज़्यादा हैप्पीएस्ट मैन है इस पूरी दुनिया में करके, लेकिन उसको ये समझ में नहीं आ रहा होता है कि ये सब क्या हो रहा है करके।
और वो अपने मन में सोचता है कि ये लोग मुझे किस चीज़ की बधाई दे रहे हैं और ये सब क्या चल रहा है और मैंने बिग हेड को क्यों अपने गोदी में ले रखा है और यहाँ पर हो क्या रहा है। और तभी मिसेस ही बोलती है कि ये ये जो है बहुत ही थ्रिल होगा, इसलिए वो कुछ कह नहीं रहा है। तो मिस्टर ही बहुत चौड़े में बोलते हैं ऑफ कोर्स वो तो थ्रिल होगा ही करके, और मेरा जो ब्लड प्रेशर है कई बार ऊपर नीचे जा चुका है जस्ट बिकॉज़ मैंने इस छोटे बच्चे को अपने गोद में लिया था और ये मैं किसी तरह अपने आप को काम रखने की कोशिश कर रहा हूँ। बच्चे का क्यूटनेस इतना ज़्यादा है कि मुझे लगता है मेरा ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा खुशी के मारे। और तभी लिंग वाई के पापा बोलते हैं कि बहुत साल हो गए हैं हमारे फैमिली में कोई नया मेंबर भी नहीं आया, तो अब जब ये बिग हेड हमारे फैमिली में आया है तो ये तो सेलिब्रेशन बनता है करके। अब लिंग वाई की मम्मी बोलती है कि मैं तो बस इतना ही होप करती हूँ कि बच्चा जल्दी जल्दी बड़ा हो जाए और हमारे फैमिली का बिजनेस संभाले, तो मेरा भी थोड़ा बर्डन जो है वो कम होगा करके। तो मिसेस ही बोलती है कि थैंक यू, आपने जो इतने साल तक मेहनत करी उसके लिए, और आप इसकी आँखें देखो, मुझे पूरा श्योर है कि ये बहुत ही स्मार्ट बॉय में बड़ा होगा करके, और ये डेफिनेटली आपका बर्डन जो है कम करेगा। तो जो दादाजी हैं वो भी बोलते हैं कि हाँ बिग हेड जो है वो बहुत ही स्मार्ट बॉय है और हमारे फैमिली का फ्यूचर भी है और हमें उसको बहुत अच्छे से सिखाना चाहिए। और सब लोग मतलब तरह तरह की बातें कर रहे होते हैं। और तभी दादाजी बोलते हैं कि बाय द वे उसका ऑफिशियल नाम हम क्या दें, आ, क्या इसके पास कोई नाम है? तो CEO बोलता है हाँ, Rourou ने इसके लिए एक नाम चुना था खुद के खुद से और उसने उसका नाम राव रखा था करके। तो Rourou देखता है कि अब उसके बारे में बात कर रहे हैं तो अपनी नाक बहुत ऊंची करता है और अपन बोलता है कि हाँ मैंने इसका नाम रखा था। गी ई अभी भी कंफ्यूज होता है और बोलता है ये लोग क्या बात कर रहे हैं, Rourou ने कब बिग हेड का नाम रखा, मुझे यहाँ कुछ भी क्यों नहीं पता है करके। तो दादाजी भी सोचते हैं नाम और फिर बोलते हैं ये बड़ा अच्छा नाम है, ये बहुत ही ब्रिलियंट नाम है और मैं बहुत ही श्योर हूँ कि बिग हेड जो है बड़ा होके बहुत ही मस्कुलाइन आदमी बनेगा, मतलब उसके मसल्स वगैरह होंगे। और क्या ये यी का लास्ट नेम लेगा क्या, राव यी करके। तो दादी बोलती है कि ये बड़ा अच्छा साउंड हो रहा है। तो मिस्टर ही बोलते हैं लेकिन बिग हेड जो है वो हमारे फैमिली का पार्ट है करके और उसे हमारे फैमिली का सरनेम लेना चाहिए। और तभी दादा बोलते हैं कि तुम दोनों, क्या तुम दोनों को कोई प्रॉब्लम है क्या? आ, तो ये लोग बोलते हैं नहीं हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको जो ठीक लगे वो करो।
और हमारे फैमिली का सरनेम भी यूज़ कर रहे हो। लेकिन आप लोगों को ये नहीं लगता कि आपको यी से पूछना चाहिए कि यी क्या चाहता है। और तभी वो सोचते हैं कि यदि वो नहीं कह देगा तो क्या हम वो अपना नाम खुद भी बदल सकता है, यी Yi Yun ही कर सकता है। और इससे वो हमारा फैमिली का बिज़नेस भी संभाल सकता है। और तभी ये सोचता है कि मैं अभी भी यहीं बैठा हूँ और क्या इन लोगों का मेरे सामने इस तरह बात करना सही है क्या? तो जो दादाजी हैं वो खुश हो जाते हैं, वो बोलते हैं ठीक है ये सेटल हो गया है, जो बिग हेड है वो हमारी फैमिली का सरनेम लेगा करके। तो दिखाते हैं यी राव ही, उसका ये सरनेम होगा। और और तो दादाजी बोलते हैं कि आज से अब वो यी राव ही के नाम से पुकारा जाएगा। और Rourou जो है वो यी यान फैंग है और यी राव ही है करके दोनों बच्चों के नाम तय हो गए हैं। और तभी वो लोग सोचते हैं कि दोनों बच्चों के नाम जो है हमारे फैमिली से बिलोंग करते हैं। और क्या कहते हैं, तभी दादी जी बोलती है कि चलो बहुत लेट हो गया है, हमें कुछ टाइम CEO और यी को देना चाहिए और मुझे लगता है कि उन्हें वाकई में बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करनी है। और जब से यी आया है तब से उसने एक शब्द भी नहीं कहा है, और तो हमें उसको ना ऐसे बॉदर नहीं करना चाहिए। लेकिन दादाजी को बहुत दुख हो रहा होता है क्योंकि बच्चा इतना क्यूट है कि दादाजी का मन ही नहीं कर रहा है कि वो बिग हेड को छोड़ के जाए। तो दादाजी बोलते हैं कि जब हम आ, हमारा बच्चा हुआ था तो हम तो चाहते थे कि पूरी दुनिया को पता चले करके, तो मैं समझ सकता हूँ करके। और ऐसे करके दोनों हस्बैंड वाइफ जाने लगते हैं, मिस्टर एंड मिसेस यी भी जाने लगते हैं। और ये अभी भी कंफ्यूज बैठा होता है और जो बिग हेड है वो गोदी में होता है CEO की। और CEO बोलता है कि Rourou एक काम करो, अपने छोटे भाई की देख रेख करो थोड़ी देर के लिए, मुझे यी के साथ कुछ बातें डिस्कस करनी है। और तो Rourou बोलते हैं ठीक है, आखिरकार मैं बड़ा भाई हूँ तो मुझे उसकी देख रेख करनी पड़ेगी। अब ये क्या होता है, साइड नज़रों से CEO को देखता है और धमकाता है कि क्या तुम्हें कीबोर्ड लेके, वॉशबोर्ड लेके किचन में बैठना है क्या करके। तो जो CEO है वो ऐसे एटीट्यूड को देख के डर जाता है और बोलता है नहीं नहीं मैं तुम्हें एक्सप्लेन कर सकता हूँ। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि Rourou और बिग हेड जो है वो एक दूसरे को देख रहे हैं और Rourou भी बिग हेड की केयर कर रहा है। अब ये बोलता है कि अच्छा ये बताओ कि क्या चल रहा है, जब से मैं इस दरवाजे से अंदर आया हूँ सब लोग मुझे बधाई दे रहे हैं, लेकिन कोई मुझे समझाएगा कि क्या चल रहा है।
और ये जो बिग हेड है वो सडनली मेरा बच्चा कैसे है, और मैंने तो सोचा था ये तुम्हारी आंटी का बेटा है, और यदि वो उनका बेटा नहीं भी है तो अकॉर्डिंग टू ड्रीम इसका मेरे से क्या लेना देना है, और क्या तुमने कुछ किया है। तभी एक आवाज़ आती है यी करके। अब हमारा Rourou जो है कीबोर्ड हाथ में लेके आता है और पूछता है कि तुम्हें कीबोर्ड चाहिए क्या। ग्रैंड मदर ने कहा है कि हमारे घर में डर्डेंस नहीं है, यानी वॉश बोर्ड नहीं है, तो उन्होंने ये कीबोर्ड ढूंढ के दिया है। तो ये जो है कीबोर्ड ले लेता है और बोलता है ठीक है, और फैंग फैंग को इसकी बाद में ज़रूर ज़रूरत पड़ेगी और तुम इसको उसको दे सकते हो। और Rourou जो है कीबोर्ड जो है फैंग फैंग को दे देता है और मन में सोचता है कि मैं कितना गुड बॉय हूँ, है ना, और मुझे कॉम्प्लीमेंट दो, मुझे प्राइज़ दो और मुझे आ, मतलब तारीफ़ करो करके। अब CEO के तो पसीने छूट रहे होते हैं क्योंकि ये तो गुस्से में है, ये को कुछ पता नहीं है तो तो ये फट से बोलता है चलो चलो Rourou को थैंक यू कर, तो CEO थैंक यू करता है और Rourou बोलता है ठीक है यू आर वेलकम। तो फिर ये बोलता है कि अब बताओ क्या है ये सब, और जी सब CEO बताता है कि जो कुछ मेरी आंटी ने अपने ड्रीम्स में कहा था तो वो सब सुनने के बाद मुझे एक चीज़ की याद आ गई जो बहुत ही लंबे समय पहले हुई थी, और ये चीज़ जो थी इस चीज़ से कनेक्टेड है, तो इसीलिए मैंने Rourou को बताया और मैं इसके बारे में कंसर्न था। और बाद में इसमें पता चला कि बिग हेड का कैसे जन्म हुआ था। तो ये उस समय की उस समय की बात है जब तुमने डिसाइड किया था कि तुम अब्रॉड जाओगे और जहाँ पर तुम एक बच्चा पैदा करोगे, यानी Rourou को पैदा करोगे। उस टाइम पे मेरा जो है एक्सीडेंट हो गया था।